राजभाषा कार्यान्वयन समिति द्वारा राजभाषा सप्ताह के अंतर्गत आयोजित कवि गोष्ठी में आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। संस्थान के माननीय श्रद्धेय कुलपति जी हमारे बीच में उपस्थित होकर मंचासीन हो चुके हैं। मैं संस्थान के कुलसचिव महोदय से भी अनुरोध करता हूं, कृपया मंच पर आवें और अपना स्थान ग्रहण करें। आज की कवि गोष्ठी के सभी सम्मान्य कविगण हमारे बीच में उपस्थित हो चुके हैं। मैं वरिष्ठ गीतकार और अपर आयुक्त varanasi मंडल के पूर्व अधिकारी श्री ओम धीरज जी से अनुरोध करता हूं कि आप भी आवें और मंच पर विराजमान हों। कुलपति महोदय के निर्देश से आज का यह कार्यक्रम प्रारंभ होने जा रहा है। मैं सम्माननीय कुलपति जी, कुलसचिव महोदय एवं ओम धीरज जी से अनुरोध करता हूं, माँ सरस्वती, वीणा पाणि माँ सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण कर दीप प्रज्वलित करें तथा इस कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन करें। श्री अनिल चौबे जी वरिष्ठ कवि हमारे बीच में हैं, आपसे भी अनुरोध है कि कृपया सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण करें और तत्पश्चात मंच पर विराजित हों। सम्मान्य अतिथियों के द्वारा दीप प्रज्वलन एवं मां सरस्वती के चित्र पर माल्यार्पण करके कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन किया गया। और अब मैं कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए संस्थान की छात्राओं से अनुरोध करूंगा कि वे मां सरस्वती की वंदना तथा स्वागत गीत प्रस्तुत करें। संस्थान की छात्राएं।
हे शारदे माँ, हे शारदे माँ, अज्ञानता से हमें तार दे माँ। हे शारदे माँ, हे शारदे माँ, अज्ञानता से विद्या का हमको अधिकार दे माँ। हे शारदे माँ, हे शारदे माँ, अज्ञानता से हमें तार दे माँ। हे शारदे माँ, हे शारदे माँ, अज्ञानता से हमें तार दे माँ। आ, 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 मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम। सारे गा मग मगरे मग मगरे नी सारे करे गरे सा करे गरे सा सारे गा मग मगरे मग मगरे नी सारे करे गरे सा करे गरे सा। कैसा पावन सुहावन समय आज है, आप आए अतिथियों के सरताज है। कैसा पावन सुहावन समय आज है, आप आए अतिथियों के सरताज है। देव की भांति पूजन करे आज हम, स्वागतम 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 स्वागतम। देव की भांति पूजन करे आज हम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन के बगिया से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की बगियों से हमने है कलियाँ चुनी, श्रद्धा के फूल से हमने माला बुनी। मन के बगियों से हमने है कलियाँ चुनी, श्रद्धा के फूल से हमने माला बुनी। करते हैं तुमको अर्पित सुमन आज हम, स्वागतम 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 स्वागतम। करते हैं तुमको अर्पित सुमन आज हम, स्वागतम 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 स्वागतम। मन की वीणा से गुंजित ध्वनि मंगलम, स्वागतम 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 स्वागतम।
बहुत बहुत धन्यवाद। संस्थान की छात्राओं ने सरस्वती वंदना के साथ आप सभी महानुभावों का स्वागत एवं अभिनंदन किया। आज हम सभी एकत्र हैं राजभाषा सप्ताह के अंतर्गत आयोजित कवि गोष्ठी के अंतर्गत। आखिर हम कविता क्यों सुनते हैं, कविता करती क्या है, और अगर आज के संदर्भ में देखा जाए तो कविता की जरूरत है क्या? क्यों हम सब लोग एकत्र हैं काव्य को सुनने के लिए? और हमारे बीच में हमारे विद्यार्थी ऐसे भी हैं कि जो काव्य रचनाएं यहाँ प्रस्तुत की जाएंगी हिंदी में, शायद संपूर्णतः बोध भी उन्हें न हो सके, लेकिन फिर भी कविता हमें प्रभावित करती है। कविता और कुछ करे या न करे, कविता हमारे मन को संस्कारित करती है, कविता हमारे हृदय को मांजती है, कविता हमें एक दृष्टि देती है कि हम जिए कैसे, तुम जब तक जियो, फूल बनकर जियो, शूल बनकर कसकना नहीं जिंदगी। यह दृष्टि अगर कोई देता है तो कविता देती है। हम दुखों के झंझावात में जब रहते हैं तो कविता हमें सिखाती है, दुख की पिछली रजनी बीच विकसता सुख का नवल प्रभात, एक पर्दा यह नीला झीन छिपाए है जिसमें सुख गात। कविता झंझावातों के बीच में हमें जीने की ताकत देती है। कविता अंधकार के बीच में हमें ज्योति देती है। काट अंध उर के बंधन अस्तर, बहा जननी ज्योतिर्मय निर्भर। कविता हमें राष्ट्र के प्रति स्वाभिमान का भाव सिखाती है, हमारे भीतर योग्यता का भाव भरती है। योग्य जन जीता है, पश्चिम की उक्ति नहीं, गीता है गीता है, स्मरण करो एक बार, जागो फिर एक बार। कविता हमें बताती है, हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। ये कविता की ताकत हुआ करती है। कविता हमें विश्व मानवता से जोड़ती है। औरों को हंसते देखो मनु, हंसो और सुख पाओ, अपने सुख को विस्तृत कर लो, औरों को सुखी बनाओ। या जो विश्व मानवता की दृष्टि है वह हमें कविता प्रदान करती है। ऐसी कविता से हम रूबरू होंगे। हमारे बीच में सम्मान्य कविगण उपस्थित हैं। हमारे बीच में जाने माने हास्य व्यंग्य के राष्ट्रीय फलक पर चर्चित कवि श्री अनिल चौबे जी हैं। हमारे बीच में श्री जेपी सिंह जी उपस्थित हैं। लोक भाषा और भोजपुरी के सिद्धहस्त रचनाकार श्री प्रकाश उदय जी हैं। श्री मनोज मधुर जी जो बाहर से आकर के हमारे बीच में उपस्थित हैं, बहुत ही अच्छे गीतकार हैं और आजकल की विसंगतियों पर बहुत ही सार्थक संदर्भ देकर के चोट करने वाले हैं। सुश्री विभा हमारे बीच में उपस्थित हैं, जिनके गीतों को हम लोग सुनेंगे। हिमांशु उपाध्याय जी हैं और मंच पर श्री वरिष्ठ गीतकार श्री ओम धीरज जी हैं। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं संस्थान की ओर से और कुलपति महोदय से अनुरोध करता हूं कि अंग वस्त्रम प्रदान करके, माल्यार्पण करके इन कवियों का स्वागत करें। आप सभी से अनुरोध है। और इस बीच में एक महत्वपूर्ण और सूचना, मैं संस्थान के पूर्व कुल सचिव प्रोफेसर देवराज सिंह जी से अनुरोध करता हूं, कृपया मंच पर अपना स्थान ग्रहण करें और मुझे क्षमा करें कि मैं विलंब से आपको बुला रहा हूं। आज के इस कवि गोष्ठी का शुभारंभ हम माँ सरस्वती की वंदना कवियों के द्वारा करके शुरू करते हैं। और आज तो हम वह सप्ताह मना रहे हैं जहां हम माँ भारती की वंदना कर रहे हैं, हम हिंदी की वंदना कर रहे हैं। अगर हिंदी है, राष्ट्रभाषा है, तो हमारी संस्कृति है, हमारी जीवंतता हमारी बीच में बनी हुई है। मैं इस कवि संगोष्ठी का शुभारंभ श्रीमती विभा सिंह को आमंत्रित करते हुए करना चाहता हूं, जो सरस्वती की वंदना प्रस्तुत करें और तत्पश्चात हम काव्य पाठ।
सबसे पहले आप सबको नमन करती हूँ, प्रणाम करती हूँ। माँ की वंदना का आदेश हुआ है, पंक्तियाँ पढ़ती हूँ। मैं चाहती हूँ कि एक बार आप लोग की जोरदार तालियों का समर्थन मिले और मैं वंदना प्रारंभ करती हूँ। मेरे पतझड़ सजीवन को है शारदे माँ, ऐसा मधुमास मधुबन बना दीजिए, जो कि अज्ञान का है अंधेरा धरा पर, ज्ञान का दीप वैसा जला दीजिए, ज्ञान का दीप वैसा जला दीजिए। हास्य ऐसा दो माँ सारा जग मुस्कुराए, हास्य ऐसा दो माँ सारा जग मुस्कुराए, ऐसा पुरुषार्थ दो कि सब काम आए, सदा ही समर्पित हो सन्मार्ग पे हम, ऐसा वर रूपी अमृत पिला दीजिए, जो कि अज्ञान का है अंधेरा धरा पर, ज्ञान का दीप वैसा जला दीजिए, ज्ञान का दीप वैसा जला दीजिए।
ये थी विभा सिंह जिन्होंने माँ सरस्वती की वंदना प्रस्तुत किया और इसी वंदना के साथ आज की इस कवि गोष्ठी का शुभारंभ हुआ। हमारे बीच में जो कविगण उपस्थित हैं उनके पास बहुत सारे खजाने हैं। वो उनके पास आपको पूरी तरह से हंसाने की क्षमता है, गीत के द्वारा आपको भावोद्वेलित करने की क्षमता है, आपको दीप्त करने की क्षमता है, आपके हृदय को व्यापक बनाने की क्षमता है। ऐसे गीतकार कवि हमारे बीच में उपस्थित हैं। मैं थोड़ी-थोड़ी एक झलक दे करके फिर हम लोग मुकम्मल सुनेंगे। एक वातावरण गीत का मैं बनाना चाहता हूं। हमारे बीच में उपस्थित हैं श्री मनोज मधुर जी, जिन्होंने बहुत ही सुंदर गीत लिखे हैं। और बड़ी विशेषता यह है, चूंकि यह हिंदी राजभाषा सप्ताह है, इसलिए मनोज जी के एक गीत को उन्हीं को समर्पित करते हुए मैं उन्हें आमंत्रित करता हूं। समुन्नत मान इसकी है, समुन्नत शान इसकी है, सूर मीरा जायसी ने शब्द से सींचा, हिंदी राष्ट्रभाषा है, अलग पहचान इसकी है। इन्हीं पंक्तियों के साथ मैं आमंत्रित करता हूं मनोज मधुर से। मनोज जी अपने आप में मधुर थे, लेकिन उनको संतोष नहीं हुआ, इसलिए उन्होंने मधुर शब्द लगाया। तो मधुर मनोज से आप गीत सुने और भरपूर आनंद लें। मनोज मधुर जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। गीत के लिए आदेश हुआ है, गीत पढ़ूंगा। चार पंक्तियां माँ के चरणों में निवेदित करने के पश्चात। तेरी कृपा से गूंगा बोले, मंदमती वा चाल हुआ। तेरी कृपा से गूंगा बोले, मंदमती वा चाल हुआ। कीर्तन करने लगा स्वार्थी, निर्धन भी महीपाल हुआ। वीणा तारों को झंकृत कर मधुर कंठ स्वर सप्त रचे। तू ही सकल सृजन की माता, तुझसे सुर लय ताल हुआ। तू ही सकल। और एक गीत पढ़ता हूँ। हमें सजोना है अपनी संस्कृतियों को, वहीं से गीत पढ़ता हूँ। थोड़ा नीचे कर लें। वह अतीत का गौरव कैसे वर्तमान में पाऊं, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं, मान कहाँ से लाऊं। वह अतीत का गौरव कैसे वर्तमान में पाऊँ, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं, मान कहाँ से लाऊं। और बंद निवेदित करता हूँ कि जहाँ की नदियाँ माता पर्वत पिता हुआ करते थे, जहाँ पे पैदा होने को भगवान भी तरसा करते थे। शिवी दधीची, शिवी दधीची हरिश्चंद्र सा दान कहाँ से लाऊं, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं। जहाँ के बच्चे शेरों के भी दांत गिना करते थे, माँ के गर्भ में युद्ध के कौशल सीख लिया करते थे। गुरु गोविंद के पुत्रों का बलिदान कहाँ से लाऊं, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं। और माताएं बहनें बैठी हुई हैं यहाँ पे, उन्हें यह छंद बंद निवेदित करता हूँ कि सावित्री के सतीत्व ने यम को भी हरा दिया था, कृष्ण प्रेम में मीरा ने विष प्याला भरा पिया था। लक्ष्मी बाई के शौर्य का वह प्रतिमान कहाँ से लाऊं, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं, मान कहाँ से लाऊं। रागों से दीपक जलते, कभी ऐसा हुआ करता था हमारे देश में कि रागों से दीपक जलते बादल भी बरसा करते थे। प्रभु लीला की रचनाएं कर कभी ही यह हर्षा करते थे।
सूरदास तुलसी के सब रस खान कहाँ से लाऊं, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं। और अंतिम बंद आपके समक्ष रखता हूं। खाए सबरी बेर सुदामा के तंदुल जो छक कर। उस नटवर नागर की बात करता हूं जिनका अभी जन्मोत्सव का हम लोग पखवाड़ा मना रहे हैं, अभी छठी में बीती है कि खाए सबरी बेर सुदामा के तंदुल जो छक कर, नाचे ग्वालिन के छछिया भर छाछ के लिए गिरधर। विदुर की रोटी साग मधुर, विदुर की रोटी साग मधुर, जलपान कहाँ से लाऊं, कोई बता दे खोया वह सम्मान कहाँ से लाऊं, मान कहाँ से लाऊं।
क्या बात है, ये थे मनोज मधुर अपने गीतों के साथ आपके सम्मुख। और मुझे लगा कि आप सभी ने मनोज मधुर को बहुत बहुत पसंद किया। आप घबराइए नहीं, आप फिर चाहेंगे हम लोग फिर मनोज मधुर को सुनेंगे। अभी तो ये ट्रेलर है, फिल्म तो बाकी है। आ, मनोज मधुर ने अपने गीतों से हमें भारतीय गौरव से परिचित कराया। कहाँ आज वह पूर्ण पुरातन, वह सुवर्ण का काल, भूतियों का दिगंत छवि जाल, वह भारतीय स्वर्णिम गौरव उसकी याद दिलाया मनोज जी ने। और तो आइए हम इसी क्रम में अपनी छात्राओं से कुछ उसी हिंदुस्तान की गीत सुने। गीत कहीं का भी हो, कहीं का भी हो, किसी ने भी लिखा हो, हमें मधुर लगता है। मैं आमंत्रित करता हूं राजकुमारी और सहेलियों को सारे जहां से अच्छा गीत के साथ। हम वंदन करते हैं अपने उस राष्ट्र को।
सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तां हमारा, हमारा सारे जहां से अच्छा। हम बुलबुलें हैं इसके, ये गुलसितां हमारा, हमारा सारे जहां से अच्छा।
हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। पर्वत हो सबसे ऊंचा, हम साया आसमां का। पर्वत हो सबसे ऊंचा, हम साया आसमां का। वो संतरी हमारा, वो पासवां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियाँ, गोदी में खेलती है इसकी हजारों नदियाँ। गुलशन है जिसके दम से, गुलशन है जिसके दम से, रश के जिना हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। हिंदी है हम, हिंदी है हम, हिंदी है हम, वतन है। हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। हिंदुस्तां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा। सारे जहां से अच्छा। धन्यवाद।
अपनी इन छात्राओं को बहुत बहुत बधाई। मैं बार बार आपसे ये कहना चाहता हूँ कि हम थोड़ी सी झलकियाँ आपके सामने प्रस्तुत करते हैं और मुझे ऐसा लगा कि कविता सुनते समय थोड़ा खोल करके बैठना चाहिए। आप लोग कुछ बोझिल बैठे हुए हैं, कुछ दबे बैठे हुए हैं, कुछ पता नहीं किस भाव से मुझे कहने में संकोच हो रहा है, लेकिन खुलिए। अगर आप लोग सम्माननीय कुलपति जी के दबाव में बैठे हुए हैं तो मैं आप उसे भी, उससे भी मुक्त होइए। कविता, कविता मुक्त होना सिखाती है, कविता कभी बंधन नहीं सिखाती है। तो लाइए थोड़ी देर तक हंसने के साथ साथ फिर हम लोग गीतों के बहुत श्रेष्ठ रचनाकार हमारे बीच में उपस्थित हैं, लेकिन हमारे बीच में एक ऐसे हास्य व्यंग्य के कवि हैं ना जो दुर्लभ प्राणी हैं, बनारस के ही नहीं बल्कि देश के दुर्लभ प्राणी हैं, अनिल चौबे। और कभी-कभी वो अनिल कभी-कभी अक्सर बनारस में नहीं पाए जाते हैं ये दुर्लभ प्राणी। बनारस में जब भी आते हैं तो धकिया के भगा दिए जाते हैं, तो कभी बाहर, तो कभी इंग्लैंड जा रहे हैं, तो कभी मॉरिशस जा रहे हैं, लेकिन भाग भाग करके फिर अपने घर में लौटते हैं। बड़े दुर्लभ हैं ये। एक दिन इन्होंने अपने बेटे के पैंट से क्या क्या बोलते हैं वो गुटखा और वो सिगरेट और कैटरीना कैफ की फोटो सब पा लिया। तो बेटे पर बिगड़ गए, तुम अभी से बिगड़ने लगे हो, तुम नालायक हो गए हो। बहुत डांटा। बेटे ने कहा, पिताजी आज मैंने आपकी पैंट पहन रखी है। <laughs> तो अनिल जी ऐसे जिंदा दर हैं और कुछ, कुछ और भी कार्य करते रहते हैं अनिल जी। जैसे एक बार क्या किए मैं ये नहीं बताऊंगा, लेकिन पकड़ करके जेल में चले गए। जेल में गए तो कैदी ने कहा कि सुने हैं तुम शायर हो, कुछ अपनी शायरी सुनाओ। तो ये तैयार हो गए तुरंत, क्योंकि नहीं तो डंडा पड़ता। तो ये तैयार हो गए और कहा कि अर्ज किया है, गम ए उल्फत में जो जिंदगी कटी हमारी। ये अनिल की पंक्तियां हैं, मेरी नहीं हैं। गम ये उल्फत में जो जिंदगी कटी हमारी, जिस दिन बाहर निकले जिंदगी खत्म तुम्हारी। ये इस शायरी को उन्होंने सुनाया। ऐसे दुर्लभ, दुर्लभ प्रकोट के प्रकांड हास्य कवि अनिल चौबे हमारे बीच में हैं। आपको हंसाएंगे, हम इनको फिर एक बार सुनेंगे। अनिल चौबे।
मैं आप सभी को प्रणाम करता हूं और हंसने हंसाने के लिए बुलाया गया हूं। हंसी आए तो खूब हंसिएगा, न आए तो भी हंसिएगा। इससे क्या है, कवि का भ्रम बना रहता है कि हम जो सुना रहे हैं वो आपके समझ में आ रही है। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने एक निबंध बहुत पहले लिखा था, लकड़बग्घा नहीं हंसता है, और उसमें एक कोटेशन था कि हंसना ऐसा वरदान है, ईश्वर की ऐसी देन है जो केवल मनुष्य हंस हंस सकता है। आप कभी किसी जानवर को हंसते हुए नहीं देख रहे हैं, कोई भैंस मुस्कुराते हुए आपके तरफ चली आ रही हो, बाई दवे कोई चली आए तो समझिए धीरे धीरे वो आदमी होने की प्रक्रिया में है। और बहुत सारे हास्य की बात सुनने के बाद भी हंसी न आए, कोई गुमसुम होके बगल में बैठा हो तो समझिए इसमें वो होने की प्रक्रिया धीरे धीरे शुरू हो गई है। तो थोड़ी सी तालियां आप जोरदार बजा दीजिए, हम आपको सुनाते हैं। ये ता, तालियां हम कवियों के लिए पोलियो ड्रॉप का काम करती हैं। दो बूंद जिंदगी की, एक भी बच्चा छूटा सुरक्षा चक्र टूटा। इसलिए जब भी आनंद आए तो तालियां जोर जोर से बजाइएगा। गुरुजी बड़े लोग हैं, आपने कहा कि इनके बच्चे ऐसे हैं, ये ये बहुत सामान्य सी बात है। हम चौबे हैं, जन्मजात चौबे हैं। गिद्ध और चौबे दो इस देश में संरक्षणीय प्राणी है। इनकी संरक्षा होनी चाहिए, इनको रखना चाहिए। धीरे धीरे लुप्त होते जा रहे हैं। हमारे खानदान में किसी ने नौकरी नहीं की, कोई भूखो नहीं मरा, जितने मरे सब खा के मरे, एक भी बेवकूफ पैदा नहीं। जो जितना गुरुजी आदरणीय कह रहे थे वो सब सत्य है। एक भी हमारे यहाँ ऐसे, हमारे दादाजी की अवस्था हो गई पचासी बरस की अवस्था, यमराज के मिसकाल आने लगे, तो हमने कहा अब कार्यकाल पूरा हो गया, चलिए। आए काशी, तो हमने कहा कोई अंतिम इच्छा हो तो बता दीजिए। दादा अंतिम इच्छा बताते हैं। हम अपने खानदान के परिचय से ये पंक्तियां शुरू करता हूं। हम अपने दादाजी के विषय में बताते हैं, पिताजी के विषय में बताएंगे, फिर बच्चे को बता के एक कविता सुना के स्थान ग्रहण कर लेंगे। इन तीन कविताओं को आपने अच्छी तरह से सुन लिया तब तो ठीक है, वरना दूसरे का नंबर नहीं आएगा। सुनाता हूं। यमराज का मिसकाल आया कि आपका कार्यकाल शुरू हो गया। हिंदुस्तान का बुजुर्ग जो मरने के कगार पे खड़ा है, गंगा तट पे आ चुका है, उसकी अंतिम इच्छा क्या है? काशी एक एक कण यहाँ शिव है, शिव हास्य के देवता है। बात यहां से शुरू करता हूं, सुनिए। कि मेरे खानदान के वयो बुजुर्ग दादा बोले, प्रतिदिन गंगा में नहाना चाहता हूं मैं, और बाकी बचे जीवन को भोले की शरण जाके राम राम जप के गंवाना चाहता हूं मैं। कि जैसे तैसे मेरी बीत गई है जवानी, आशा राम सा बुढ़ापा न बिताना चाहता हूं मैं। कि जैसे तैसे मेरी बीत गई है जवानी, आशा राम सा बुढ़ापा न बिताना चाहता हूं मैं। और मेरी अंतिम इच्छा है बस एक बार राधे माँ को गोद में उठाना चाहता हूं। बुजुर्ग की यहां तक इच्छा चली गई। मृत्यु से भी हम हास्य उत्पन्न करते हैं। बनारस ही एक ऐसा शहर है जहां जब हम शव यात्रा में जाते हैं तो पीछे से बाजे बजाए जाते हैं। मृत्यु को भी उत्सव मनाया जाता है। यह विश्व के किसी कोने में नहीं होता, केवल अपने काशी में होता है। एक मृत्यु से हास्य उत्पन्न करने की कोशिश करता हूं, सुनिए। गांव में जब बिजली आई तो टेलीविजन खरीदा गया और बाबूजी टीवी देखने बैठ गए।
कि नया नया टीवी, कि नया नया टीवी जब घर में खरीदा गया, हाथ में रिमोट ले पसर गए बाबूजी। और चार बजे भोर से ही धर्म की बात सुन आस्था की नदी में उतर गए बाबूजी। कि वसन विहीन तन तरुणी को देख देख केश रंगवा कर संवर गए बाबूजी। ये इतने दो चार तालियों से हमारा काम नहीं चलता। हाँ इतने से हाँ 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 नहीं, अनुवाद नहीं, आप, हम पहले आपको बता चुके हैं टिप्स। आपको समझ में आए तो भी बजाइए, न समझ में आए तो और जोर से बजाइए। इसे हम समझेंगे कि आप समझ रहे हैं। हाँ हम, हमको ये लगेगा तो हमको ज़्यादा भीड़ में और इस तरह की सुनाने की आदत है, तो इस तरह से दो चार पाँच मिनट आप सुन लेंगे तो फिर हम बहुत अच्छी कविता, हम बहुत बढ़िया कवि हैं और बहुत बड़े कवि हैं, बहुत बड़े कवि हैं। ये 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 लोग भी बड़े हैं लेकिन हम भी बहुत बड़े कवि हैं, ऐसा ना समझिए। भारत भारत वो देश है जहाँ दीवारों पे लिख के बताया जाता है कि दीवारों पे लिखना मना है। पहले हम दीवारों पे लिखते हैं तब बताते हैं, इसलिए हम बता देना चाहते हैं कि हम हम वास्तव में बड़े कवि हैं और बहुत बड़े कवि हैं। हम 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 हाँ सुनिए, बस ऐसे सुनिए, आप बहुत बढ़िया सुन रहे हैं। इस तरह के जहाँ कुछ भाषाई अंतर भी है वहाँ भी आप समझ ले रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है, वरना कौन सुनता है। सुनिए कि नया नया टीवी जब घर में खरीदा गया, हाथ में रिमोट ले पसर गए बाबूजी। और चार बजे भोर से ही धर्म की बात सुन आस्था की नदी में उतर गए बाबूजी। कि वसन विहीन तन तरुणी को देख देख केश रंगवा कर संवर गए बाबूजी। ई टीवी भी टीवी देखने की चक्कर में ब्लड प्रेशर बढ़ा तो गुजर गए बाबूजी। तो हम हम लोग तो उस देश के वासी हैं जो मृत्यु को भी उत्सव मनाते हैं। आदरणीय सर कह रहे थे हमारे लड़के के विषय में, ज्ञान हो फिर भी आप ज्ञान न दिया कीजिए कभी। हम कभी अपने बच्चों को ज्ञान देते नहीं हैं। जो चीज हम बीए की क्लास में नहीं समझ पाए वो बच्चे आज पांचवी क्लास में समझ गए। उनको ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, वो ऑलरेडी ज्ञानवान है, एक्स्ट्रा ज्ञान लेके पैदा हुए हैं। पांचवी में पढ़ता है, आके कहा पापा हमारी क्लास के मैडम बहुत खूबसूरत है, हाँ एकदम कंटाप है। हमने कहा चुप, अध्यापिकाएं मां समान होती हैं, संस्कार सीखो, सभ्यता में रहो, ठीक से बोलो। कहा आप चुप रहिए, हमेशा अपने जुगाड़ में रहते हैं, हमारे विषय में सोचते नहीं। तो जहां बच्चे यहां तक पहुंच गए हैं वहां किस संस्कार सभ्यता की बात करते हैं हम। सर, आदरणीय कुलपति जी की पावन उपस्थिति है, हम एक अपनी बहुत अच्छी रचना सुना देना चाहते हैं, फिर आप जैसा कहेंगे सुनाएंगे। इधर हम, हम हमने एक बहुत श्रेष्ठ रचना हमसे लिख गई लिख गई है। वो क्या कि हम आवश्यकता से ज्यादा विद्वान हैं और आ, आ, आप सर हंस रहे हैं, युग ऐसा है अपनी मार्केटिंग खुद करनी पड़ती है। हाँ, कहना पड़ता है, कहना पड़ता है कि हम ऐसे हैं, वरना लोग नहीं समझ पाते। इसलिए हम तो एक कविता हमसे लिख गई है, सुन लीजिए, और बहुत ही श्रेष्ठ है, बहुत अच्छी है, सुना देता हूँ। इस तरह के अच्छे श्रोता मिलते नहीं, अभी कहीं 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 सुनाया नहीं है, यही आपको सुना रहे हैं। बाकी सब हमारे यूट्यूब वगैरह पर मिल जाएगा। और और ये सत्य है कि बनारस से विदेश जो एक्सपोर्ट क्वालिटी का माल है वो हम ही है, हम ही जाते हैं, ये सही, इसमें कोई गुरुजी असत्य नहीं बोल रहे। अभी 16 तारीख से 30 तारीख तक पूरे लंदन की यात्रा में है, और तो इसके पहले हम यहाँ बोहनी करने आए हैं, हाँ, तो बोहनी हमारी बना दीजिए और इस रचना को सुन लीजिए। तमाम सरकारें आई और स्वच्छ गंगा अभियान, निर्मल गंगा अभियान सब तमाम होता रहा। गंगा ज्यों की त्यों है। गंगा यदि अपना दर्द हम जैसों से कहती तो क्या कहती? कहने का एक प्रयास है, लिखने की कोशिश करता हूं, आप सभी के सामने रखता हूं विनम्रतापूर्वक। विष्णु के चरण, विष्णु के चरण ब्रह्मा के कमंडल, शिव की जटाओं से गोमुख होते हुए भगीरथ के पीछे पीछे चल पड़ी। उच्छल अविरल निर्मल कलकल प्रतिपल रास्ते में पड़ने वाले सारे पड़ावों से मुंह मोड़कर मैं आ गई उमा जैसी सहेली को छोड़कर। भगीरथ ने अपने निजी स्वार्थ में मुझे भूपे उतारा था, मैंने निस्वार्थ भाव से सगर के साठ हजार उन्मत्त संतानों को तारा था। तभी से तारणी का दंश अब तक सह रही हूं। मैं गंगा हूं अनवरत बह रही हूं, मैं गंगा हूं अनवरत बह रही हूं। बहुत बहुत आभार आपका। गंगा तो दर्शनाथ मुक्ति गाने वालों, गंगा तो दर्शनाथ मुक्ति गाने वालों, मेरे जल से झूठी कस्में खाने वालों, उल्टी पुल्टी रोज उल्टी पुल्टी गंगा रोज बहाने वालों, मेरे नाम पे खाने और कमाने वालों, सुन लो। हमने तीज त्योहार, धर्म, संस्कार, संस्कृति, सभ्यता सब कुछ अपने तटों पे एक जगह जोड़ा है और तुमने जगह जगह बांध बना के हमारी गति को मोड़ा है। तुमने इतने पाप धोए हैं कि हमें आचमन लायक भी नहीं छोड़ा है।
पौराणिक मिथकों के आधार पर दो पंक्तियां कहने की कोशिश करता हूं, सर सुनेंगे। ऋषि पराशर की प्यासी कथा हो या कुंवारी कुंती का रहस्य, ऋषि पराशर की प्यासी कथा हो या कुंवारी कुंती का रहस्य, मैं सब कुछ चुपचाप अपने कोख में पचा जाती हूँ, लेकिन जब भी कोई श्रद्धा से माँ कह के बुलाता है तो रैदास की कठौती में भी आ जाती हूँ, रैदास की कठौती में भी आ जाती हूँ। एक और तुलनात्मक अध्ययन सुन लीजिए। दूध दही माखन मिश्री का अक्षय भंडार, दूध दही माखन मिश्री का अक्षय भंडार, यशोदा और देवकी का मिश्रित प्यार कन्हैया को कन्हैया बनाकर विश्व में पूजने के लिए मशहूर कर देता है, तो गंगा का पानीदार पानी जब बूढ़े भीष्म के रगों में दौड़ता है तो योगेश्वर श्री कृष्ण को भी कुरुक्षेत्र में हथियार उठाने पे मजबूर कर देता है। योगेश्वर श्री कृष्ण को भी कुरुक्षेत्र में हथियार उठाने पे मजबूर कर देता है। वो देखो सम्मानित शहर के बीचों बीच चला आ रहा नाला, जो बदनामी और बदबू के मामले में बिल्कुल बिगड़ैल है, क्योंकि शहर के कई बड़े-बड़े घरों से निकलने वाली छोटी-मोटी नालियां इसकी अपनी रखैल है। तेरे आंखों के सामने हमारे जल में मिलके जमाने को मुंह चिढ़ाता है, तमाम सफाई अभियान के मुंह पे कालिख लगाता है। हम जैसे कवियों से मां गंगा कहती है, क्यों रे कवि, तू क्रांत दृष्टा है, तू युग सृष्टा है। हमने तेरे बाप दादा टाइप के कवियों को देखा और सुना है, जो प्रयाग, हरिद्वार, ऋषिकेश तक जाकर गंगा की प्रशंसा में लंबी लंबी रचनाएं सुनाते हैं, लेकिन कभी गंगा नहीं नहाते हैं। तू क्या कर लेगा? तू भी ब्याज स्तुति की कल्पनाओं में खो जाएगा, अंत में मिनरल वाटर पी के सो जाएगा, अंत में मिनरल वाटर पी के सो जाएगा। इसलिए तू जाग, सबको जगा। मेरे पास वेदना है, शब्द नहीं है, तेरे पास शब्द है, तू जाग, सबको जगा। जानकी नहीं, जानकी नहीं, जानवी हूं मैं, मेरी अंतर्वेदना से ये धरा फट भी गई तो मैं इसमें समा नहीं सकती। मैं जगतारिणी हूं, जहां से आई हूं वहां वापस जा नहीं सकती, जहां से आई हूं वहां वापस।
आह, मेरे चयन पर संभवतः आपने मुहर लगाई। आपने सोचा होगा कि मैंने क्यों इसी समय अनिल को बुलाया यहाँ, एक निकृष्ट कोटि के उत्कृष्ट कवि को। हास्य व्यंग्य में जितना ऊपर ऊपर, लेकिन माँ गंगा की कविता में उतनी ही सागर की गहराई।
कहाँ से पौराणिक संदर्भ लेकर के जो इन्होंने किया। सचमुच अनिल चौबे एक, मैंने शुरू में कहा था, विलक्षण प्राणी हैं अनिल चौबे। इतनी क्षमता इनके भीतर है, जिस भी भाव की कविता चाहे उसकी भाव को कह देते हैं। और सहजता कितनी है। एक छोटा सा इनके बारे में बड़ी सारी किंवदंतियां बनारस में प्रचलित हैं, मैं बहुत नहीं जानता हूं, मैं तो केवल दो चार जानता हूं। जैसे एक बता दूं आपको कि एक बार ये बीमार पड़ गए, बीमार पड़ गए तो हॉस्पिटलाइज्ड हो गए, तो डॉक्टर बाहर थे, तो अपने जब कमरे से बाहर आए तो उन्होंने डॉक्टर से कहा कि डॉक्टर साहब आपकी नर्स बहुत अच्छी हैं, उनके एक स्पर्श मात्र से मेरा सारा रोग खत्म हो गया। डॉक्टर ने कहा हाँ, मुझे भी बाहर थप्पड़ की आवाज़ सुनाई दी थी। तो ऐसे अनिल चौबे अभी हम लोग सुनेंगे। हमने कहा कि आइए हम अब अपने कुछ विद्यार्थियों की रचनाएं सुने। मैं अपने कवि मित्रों से ये कहना चाहता हूं कि जो हमारे इस संस्थान के विद्यार्थी हैं वो सभी अहिंदी भाषा भाषी हैं, लेकिन उनका उच्चारण, उनकी अभिव्यक्ति, उनका कहने का ढंग अपना अलग है। आप मुग्ध होंगे उनके इस ढंग पर। तो एक विजय कुमारी को आमंत्रित करता हूं, वो आवें। और सचिव रामजीत सिंह जी बड़ी उनकी एक माँ की कविता की तारीफ करते हैं, माँ की कविता सुनाए या जो कुछ। हम अपने कुछ छात्रों को सुनेंगे, इसके बाद फिर हम अपने कवि मित्रों की तरफ लौटेंगे।
तू कितनी अच्छी है, तू कितनी बोली है, प्यारी प्यारी है। ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, कि है जो दुनिया है ये वन है कांटों का, तू फुलवारी है। ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, दुखन लागी है माँ तेरी अखियाँ, दुखन लागी है माँ तेरी अखियाँ, मेरे लिए जागी है तू सारी सारी रतियाँ, मेरे निंदिया पे अपनी निंदिया भी तूने वारी है। ओ माँ, ओ माँ, ओ।
माँ, ओ माँ, अपना नहीं तुझे सुख दुख कोई, अपना नहीं तुझे सुख दुख कोई। मैं मुस्काया तू मुस्काई, मैं रोया तू रोई, मेरे हंसने पे मेरे रोने पे तू बलिहारी है। ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, माँ बच्चों की जान होती है, माँ बच्चों की जान होती है, वो होती है किस्मत वाले जिनके माँ होती है। कितनी सुंदर है, कितनी शीतल है, न्यारी न्यारी है। ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ, ओ माँ।
एक minute, wait, just wait, just wait, wait, wait. ये विजय कुमारी, इसका स्वर और सचमुच कहा जा सकता है कि माँ सरस्वती का आशीर्वाद इसके कंठ को है और उस कंठ का सम्मान हम करना चाहेंगे। विभा जी से को आमंत्रित करता हूँ कि इस अपनी हमारी छात्रा को उत्तरीय प्रदान करके सम्मानित करें। हम सचमुच, हाँ, क्या बात है, एक इस नारी कंठ का सम्मान।
मंचासीन श्रद्धेय जनों को मेरा प्रणाम, साथ ही मेरे अध्यापक वृंद तथा बाहर से आए मेहमानों को सभी को मैं प्रणाम करते हुए आ, अपनी कविता आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत करूँगा। जैसे कि आज अभी माँ से संबंधित कविताएँ और एक माहौल बन गया है जिसमें माँ को याद किया जा रहा है, तो मैं <clears throat> उसी से संबंधित अपनी कविता दिखा आ, सुनाना चाहूँगा। उससे पहले मैं कविता की भूमिका बांधूँगा। सच है कि माँ जो है हम सब के लिए बहुत ही अमूल्य है, बहुत ही आ, मतलब उनका कोई मूल्य नहीं है, वो मूल्यों से भी ऊपर है। तो पर अभी जिस युग में हम हैं, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो अपने बुजुर्ग माँ बाप का सहारा ना बनकर उन्हें अनाथ आश्रम में छोड़ देते हैं, उन्हें बेसहारा छोड़कर चले जाते हैं। तो मैंने भी कहीं देखा था कि ऐसी एक घटना हुई थी, तो उसी से प्रेरित होकर मैंने ये कविता लिखी है और ये जस्ट सिर्फ मेरी एक छोटी सी कोशिश है, आशा आप लोगों को अच्छी लगेगी।
तो मैं शुरू करता हूँ। <clears throat> माँ, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है, हर बच्चे को अपना सबसे प्यारा इंसान दिखता है, जिसके आशीर्वाद से जीवन सफल समझते हैं, जिसके आशीर्वाद से जीवन सफल समझते हैं, जिसके चरणों में हमको सारा जहान दिखता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। पर आज, आज के इस युग में, पर आज कुछ माई के लाल ऐसे भी हैं, पर आज कुछ माई के लाल ऐसे भी हैं जिनके लिए माँ केवल नाम रह गया है। पर आज माँ, कुछ माई के लाल ऐसे भी हैं जिनके लिए माँ केवल नाम रह गया है। बुढ़ापे में उनको अकेला बेसहारा छोड़ना, बुढ़ापे में उनको अकेला बेसहारा छोड़ना, अब यही बस उनका एक काम रह गया है। उनको तो सिर्फ माँ का पैसा और मकान दिखता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। कैसे भूल गया तू माँ के उन एहसानों को, कैसे भूल गया तू माँ के उन एहसानों को, माँ की खुशियों को, उनके उन अरमानों को। तेरी खुशियों पे अपनी खुशियां तक वार देती, तेरी खुशियों पे अपनी खुशियां तक वार देती, उनकी कुर्बानी के उन अफसानों को। तू तो इन सबसे बिल्कुल अनजान दिखता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। तुझे सूखे में सुलाकर, तुझे सूखे में सुलाकर खुद को पेशाब से तेरे भिगोती थी, तुझे सूखे में सुलाकर खुद को पेशाब से तेरे भिगोती थी, तेरी हर भूल को नादानियां समझकर, सॉरी, तुझे सूखे में सुलाकर खुद को पेशाब में तेरे भिगोती थी, जो तुझे कभी दर्द हो तो वो रात रात भर रोती थी। तेरी हर भूल को नादानियां समझकर माफ करती, तेरी हर भूल को नादानियां समझकर माफ करती, तुझे भर पेट खिलाकर खुद भूखे पेट सोती थी। अब तो उसका घर संसार सब सुनसान लगता है, अब तो उसका घर संसार सब सुनसान लगता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। भूल गया तू कितनी मुश्किलों से उसने तुझको पाला है, भूल गया तू कितनी मुश्किलों से उसने तुझको पाला है, हर मुश्किल और हर मुसीबत से बाहर तुझे निकाला है। दुनिया का कोई बेटा ऐसा करने की सोच भी नहीं सकता, दुनिया का कोई बेटा ऐसा करने की सोच भी नहीं सकता, और तूने उसे बेसहारा छोड़ दिया। तू सच में कितनी हिम्मत वाला है। तू पहले भी नादान था, तू पहले भी नादान था, अब भी नादान लगता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। भूल गया तू तेरे लिए वो दुनिया से हमेशा लड़ती थी, भूल गया तू तेरे लिए वो दुनिया से हमेशा लड़ती थी, तू जी सके इसलिए वो दिन रात काम करती थी।
तुझ में ही तो उसको अपना सहारा दिखता था, तुझ में ही तो उसको अपना सहारा दिखता था, तेरी मासूमियत पर और तेरी चाहत पर ही तो वो मरती थी। तू उसकी खुशियों का कातिल शैतान दिखता है, तू उसकी खुशियों का कातिल शैतान दिखता है, माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता। तुझे पढ़ाया लिखाया जीने का ढंग सिखाया, तुझे पढ़ाया लिखाया जीने का ढंग सिखाया, दुनिया के साथ चल सके इस काबिल बनाया। जब वक्त आया माँ के दूध का कर्ज उतारने का, जब वक्त आया माँ के दूध का कर्ज उतारने का, तो तू अपनी माँ को ही बेसहारा छोड़ आया। तेरे बिना वो घर, तेरे बिना वो घर भी अब उसको शमशान दिखता है। माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। भगवान करे, भगवान करे तेरे साथ कभी ऐसी कोई बात ना हो, भगवान करे तेरे साथ कभी कोई ऐसी बात ना हो, तेरे बच्चों का तेरे साथ विश्वासघात ना हो। जितना दर्द जितना जुल्म तेरी माँ ने सहा है, उतने बुरे कभी तेरे हालात ना हो। माँ नहीं है तो कुछ भी नहीं है, माँ नहीं है तो कुछ भी नहीं है, तो तू किस बात का अभिमान करता है। माँ जिसकी सूरत में हम सबको भगवान दिखता है। आ, इस इसके साथ मेरी एक और दूसरी कविता मैं उसको सुनाने की वो करता हूँ। जैसे चौबे सर जो हास्य कवि उनसे प्रेरित होकर मैं भी थोड़ा बहुत लिखता हूँ। तो ये हास्य कविता जो है, आ, अब जो बापूजी हमारे बीच नहीं हैं, पर अभी वर्तमान समय में अगर वो यहाँ होते और वो अभी हमारे देश की हालत देखते तो उनके मन में कैसे विचार आते या वो क्या सोचते, उसके बारे में मैंने एक कविता लिखी है। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, ज़्यादा समय ना लूँगा, लेते हुए मैं शुरू करता हूँ। मैं गांधी, मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। खोजता हूँ मैं उस भारत को जहाँ इंसानियत बसती थी, यहाँ तो इंसानों को शैतानों में बदलता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। छाई है चारों ओर लालच मोह क्रोध की काली छाया, बच्चों का बचपन बड़ों का बड़प्पन सब कुछ है इसने खाया। लोगों के मन में हर पल लालच को बढ़ता देख रहा हूँ। मैं गांधी पल पल अपने देश को बदलता देख रहा हूँ। एक युग था जब शेर और मृग एक घाट का पानी पीते थे। एक युग था जब शेर और मृग एक घाट का पानी पीते थे। छोटा हो या बड़ा, खुशी खुशी सभी अपना जीवन जीते थे। अपनी इन आंखों से उस युग को बदलता देख रहा हूं। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूं। रामकृष्ण की ये पावन धरती, रामकृष्ण की ये पावन धरती सोने की चिड़िया कहलाती थी। छल कपट का नाम ना था, सबको, सबके मन को ये लुभाती थी।
अब अपने ही बेटों के हाथों भारत माँ को छलता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। पहले रिश्तों में एक अलग ही मिठास होती थी। पहले रिश्तों में एक अलग ही मिठास होती थी, सीता को लक्ष्मण से रक्षा की आस होती थी। अब देश की सीताओं की रक्षा करेगा कौन? अब तो लक्ष्मण को भी रावण बनता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। सोचता हूँ क्या ये वही भारत है? सोचता हूँ क्या ये वही भारत है जिसके लिए वीरों ने बलिदान दिया? भगत सिंह ने फांसी का चुंबन और चंद्रशेखर ने हंस के अपना परिणाम अपना प्राण दिया। जिसके लिए सोचता हूँ क्या ये वही भारत है जिसके लिए वीरों ने बलिदान दिया? भगत सिंह ने फांसी का चुंबन और चंद्रशेखर ने हंस के अपना प्राण दिया। आज वीरों के बलिदान को तिल तिल मरता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। राम रहीम का भेद ना था, एक धर्म था इंसानियत का। इंसान का धर्म सबसे ऊँचा धर्म माना जाता है। तो राम रहीम का भेद ना था, एक धर्म था केवल इंसानियत का, हर ओर केवल खुशियाँ थी, नाम ना था हैवानियत का। अब इंसानियत को, अब इंसानियत को धर्मों में बंटता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। आखिरी पंक्तियाँ हैं। सुन लो ए सोने वालों, सुन लो ए सोने वालों, अपने अंदर के इंसान को अब जगाओ तुम। देश की हालत खुद खुद को अब दिखाओ तुम। बहुत सह चुकी है ये, बहुत सह चुकी दर्द अब ये माता अपनी। पल पल इसके दर्द को नासूर बनता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल बदलता देख रहा हूँ। मैं गांधी देश को अपने पल पल।
आ, ये थे विक्रम सिंह शास्त्री हमारे सामने अपनी कविता के साथ है। मैं कुल सचिव जी से अनुरोध करूँगा कि वे विक्रम शास्त्री को आशीर्वाद स्वरूप यह उत्तरीय प्रदान करें।
है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, है वतन मेरे वतन,
ए वतन मेरे वतन,
तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, तू ही मेरी मंजिल है पहचान तुझी से, पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, पहुँचूं मैं जहाँ भी मेरी बुनियाद रहे तू, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, है वतन मेरे वतन।
है वतन मेरे वतन। तुझ पे कोई गम की आँच आने नहीं दूं, तुझ पे कोई गम की आँच आने नहीं दूं, कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तू, कुर्बान मेरी जान तुझ पे शाद रहे तू, है वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं याद रहे तू, ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन, ऐ वतन मेरे वतन। धन्यवाद।
आज हमारे बीच में अभी जाने माने रचनाकार हास्य कवि श्री चकाचौंध ज्ञानपुरी जी उपस्थित हो चुके हैं और इसी के साथ साथ श्रीमती पूर्णिमा जी हमारे बीच में हैं। मैं संस्थान की ओर से, कुलपति जी की ओर से, आप सभी की ओर से आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करता हूं और कुल सचिव जी से अनुरोध करूंगा कि आप कृपया आगे आ जाइए। चकाचौंध जी आगे आ जाइए। पूर्णिमा जी, कुल सचिव जी से अनुरोध कर रहा हूं कि कृपया आज के इस समारोह में इन श्रीमती पूर्णिमा भारती जी और चकाचौंध ज्ञानपुरी जी, ये दोनों, आप चकाचौंध जी हास्य और व्यंग के जाने माने रचनाकार हैं। काशी हिंदू विश्वविद्यालय में मुख्य पुस्तकालय अध्यक्ष के रूप में आपने अपनी सेवाएं दी हैं और इस समय देश तथा विदेश में अपनी रचनाओं के द्वारा जाने जाते हैं। हमारा मंच या संगोष्ठी एक बहुत ही ऊंचाई पर पहुंची हुई थी। बीच में हमने अपनी संस्था के एक दो छात्र छात्राओं को अवसर दिया उन्हें आगे आने के लिए। आइए हम फिर उस धारा की तरफ लौटते हैं और मैं बहुत ही आदर के साथ आमंत्रित करता हूं जे कृष्णमूर्ति फाउंडेशन से पधारे हुए श्री शक्ति जी को, आप आवें और अपनी रचनाओं से हमें आप्लावित करें। शक्ति जी।
सभी श्रोताओं को प्रणाम। मैं दो एक दूसरे से जुड़े हुए ऐसे गीत आपके सामने पेश करना चाहता हूं।
धरती है एक, आसमान एक है, फूल हैं अनेक, बागबान एक है। सभी को यहाँ पर है हक जिंदगी का, सभी के लिए है ये तोहफा खुशी का। न देशों की सीमा न मजहब जुदा, खुदा का ये सारा जहान एक है। धरती है एक, आसमान एक। कहीं पर है भारत, कहीं पर अरब है, सभी के दिलों में बसा एक रब है। वो रब प्यार ही प्यार से तो बना, कई जिस्म है फिर भी जान एक है। धरती है एक, आसमान एक है। वही सूर्य की सब जगह है सवारी, वही सूर्य की सब जगह है सवारी। ये वसुधा है जननी हमारी तुम्हारी, सभी हैं कुटुंबी भले दूर हों, हृदय में जगे जो बिहान एक है। धरती है एक, आसमान एक है, फूल हैं अनेक, बागबान एक है। दूसरा गीत, कृष्ण जन्माष्टमी अभी पीछे गई है, तो ये एक गुजारिश है हर इंसान से भी और कृष्ण से भी, ऐसा गीत है। जिसको अल्लाह में भगवान नजर आए नहीं और जिसे राम में रहमान का दीदार ना हो, मजहबो धर्म के मानी उसे मालूम नहीं, जिसके दिल में तेरे बंदों के लिए प्यार ना हो। तू ही मस्जिद में इबादत का सिला देता है, तू ही मंदिर में बुते इश्क बना है मोहन, और तेरी शान का पैगाम है ये गुरुद्वारे, तू ही गिरजे में भरा करता है सबका दामन, फिर तेरे नाम पे क्यों रोज लहू गिरता है, क्यों तेरी आड़ में शैतान लड़ा करता है? क्या तेरा जन्म किसी मंदिर और मस्जिद से बंधा, क्यों तेरी जात से इंसान जफा करता है? तूने तो दोस्त मोहब्बत से बनाया था इसे, तेरी दुनिया को मोहब्बत ही से नफरत क्यों है? है कहीं मुल्क की दीवार, कहीं मजहब की, तेरे होते तेरी धरती की ये हालत क्यों है? तेरा वादा था तू हर युग में यहां आएगा, प्रार्थना आज ये धरती की है तेरे आगे, एक अवतार से अब कुछ नहीं होने वाला, तेरा वजूद हर इंसान के दिल में जागे।
आ, ये थे शक्ति जी जिन्होंने बड़े सारे मौजू सवाल आज के उठाए कि हम क्यों इतने बटे हुए हैं, जाति में, धर्म में, अनेक अनेक संप्रदायों में हम बटे हुए हैं, इंसानियत का धर्म हम क्यों नहीं अपना पाते हैं। बहुत बहुत बधाई सर आपको, धन्यवाद। और अब इसके बाद हम कविता के स्वर को, कविता के अंदाज को थोड़ा सा आपके सामने बदलना चाहते हैं। अभी आज कक्षा में हमने अपने विद्यार्थियों से कहा कि आज दो बजे से कवि गोष्ठी है, आना है, तो एक विद्यार्थी ने कहा कि सर वो कवि जी आ रहे हैं नहीं जिन्होंने सुनाया था जास्ती बात नहीं करने को। तो मैं थोड़ी देर तक चौंका कि ये कौन है, लेकिन जब मुझे याद आया तो लगा कि अगर एक कवि की किसी पंक्ति को एक अहिंदी भाषा भाषी विद्यार्थी की जबान पर अगर है तो उस कवि में कुछ दम जरूर है। ऐसे दम वाले कवि को, प्रकाश उदय को, जिनकी रचनाओं में इस भोजपुरी प्रदेश की माटी की गंध है, जिसकी रचनाओं में किसान और मजदूर की कसक है, उसका परिश्रम है, उसकी लगन है, जिनकी रचनाओं में एक अलग तरह की खूबसूरती है, जिसकी रचनाओं में एक अलग तरह का, एक अलग तरह का जादुई गंध है, ऐसे डॉक्टर प्रकाश उदय जी को आमंत्रित करता हूं, वो आप आवें और फिर माइक उनके सामने, श्रोता उनके सामने, हम सब उनके सामने।
एक भोजपुरी रचना सुना रहा हूँ। जो देवता भगवान किस्म के लोग होते हैं उनको भी कुछ दुख तकलीफ, और उस दुख तकलीफ की तरफ भी हमें देखना चाहिए। तो अपने बनारस के देवता और उसमें भी महादेव देवाधिदेव और उनके एक पड़ोसी भगवान, उनकी तकलीफ को बयान करने की कोशिश की है भोजपुरी कविता। आवत बाटे सावन शुरू होई नहवावन, आवत बाटे सावन शुरू होई नहवावन, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। आवत बाटे सावन शुरू होई नहवावन, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। एगो लांगा लेखा देह राखे राखे में लपेट, एगो लांगा लेखा देह राखे राखे में लपेट, लोग धोधा के उघारे प परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े।
और स्थिति जो है, एने बरखा के मारे गंगा मारे धारे धारे, जट पावे ना संहारे होत जाले जा किनारे, शिव शिव हो दोहाई मुँह मारी सेवकाई, उहो देबे परी जाई ने अड़ल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। एने बरखा के मारे गंगा मारे धारे धारे, जट पावे ना संहारे होत जाले जा किनारे, शिव शिव हो दोहाई मुँह मारी सेवकाई, उहो देबे परी जाई ने अड़ल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। और एक सबसे बड़ा संकट जो शिव जी का है, बाटे बड़ी बड़ी फेर बाकी सब का से ढेर, हई कलसा के छेद देख टपकल फेर। बाटे बड़ी बड़ी फेर बाकी सब का से ढेर, हई कलसा के छेद देख टपकल फेर। गौरा धौरा हो दोहाई आत ढेर न चोन्हाई, अभी छोटका के धोए के धयल बाटे, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। बाटे बड़ी बड़ी फेर बाकी सब का से ढेर, हई कलसा के छेद देख टपकल फेर। गौरा धौरा हो दोहाई आत ढेर न चोन्हाई, अभी छोटका के धोए के धयल बाटे, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। और अब थोड़ा पति पत्नी में झगड़ा शुरू हुआ। बाड़ू बड़ी गिरथिन खाली लइके के फिकिर, बाड़ा बापे बड़ी नीक खाली अपने जिकिर, बाड़ू पत्थरे के बेटी बाटे जहरे नरेटी, बात बाते घाते बढ़त बढ़ल बाटे। बाड़ू बड़ी गिरथिन खाली लइके के फिकिर, बाड़ा बापे बड़ी नीक खाली अपने जिकिर, बाड़ू पत्थरे के बेटी बाटे जहरे नरेटी, बात बाते घाते बढ़त बढ़ल बाटे। भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। सुनी बगल के हल्ला ज्ञान वापी में से अल्लाह, सुनी बगल के हल्ला ज्ञान वापी में से अल्लाह, पूछे भइल का ए भोला मह कैल जा महल्ला। एगो माइक बाटे माथे एगो तोहनी के साथे, भांग बूटी गांजा फेरू का घटल बाटे, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। सुनी बगल के हल्ला ज्ञान वापी में से अल्लाह, पूछे भइल का ए भोला मह कैल जा महल्ला। एगो माइक बाटे माथे एगो तोहनी के साथे, भांग बूटी गांजा फेरू का घटल बाटे, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। दुनो जना के भेटाइल माने दुख दोहराइल, दुनो जना के भेटाइल माने दुख दोहराइल, ई नहाने न कुआइल उ अजाने आऊं जाइल। इनके लागेला सोमार उनके जुम्मा के बोखार, दुख कहले सुनल से घटल बाटे, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। दोनों जाना के भेटाइल माने दुख दोहराइल, ई नहाने न कुआइल उ अजाने आमू जाइल। इनके लागेला सोमार उनके जुम्मा के बुखार, दुख कहले सुनल से घटल बाटे, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े, भोला जाड़े में अषाढ़े से परल बाड़े। धन्यवाद। अ, अ, मुझे अगर वो कविता सुनानी है जास्ती बात बोलने का नहीं, तो मैं दो कविताएं सुनाऊंगा। अ, हिंदी की ताकत ये है कि वो दूसरी भाषाओं से मिलकर एक अपना रंग रूप हर बार नया तैयार कर लेती है। तो पहले भोजपुरी से मिलकर जो उसका एक रंग रूप बनता है उसकी एक बानगी, और फिर मराठी से मिलकर मुंबईया हिंदी का जो एक रूप बनता है उसकी एक बानगी। कहो का हाल चाल चकाचक ठीक ठाक ठीक है ठाक, कभी घन्ने घना कभी मुट्ठी भचना कभी ऊहो मना, बाकी पूछे जो केहू की का हाल चाल चकाचक ठीक ठाक ठीक है ठाक। देशा विदेशा में टेंशन बहुत, आफत प आफत विपत प विपत रामा कुफते कुफुत। देशा विदेशा में टेंशन बहुत, आफत प आफत विपत प विपत रामा कुफते कुफुत। अरे धुत धुत बुड़बक।
टेंशन त ई है कि खैनी है चूना नहीं, कहती है बीवी नहैला बिना प्यारे जूता भी छूना नहीं। टेंशन त ई है कि खैनी है चूना नहीं, कहती है बीवी नहैला बिना प्यारे जूता भी छूना नहीं। गुरु बहुते सही सही हो त भैया यही बात पर चाह चौचक पियावत जानी। पान खैब त खाना खियब त जा हमके चूना लहादत जानी। सही हो त भैया यही बात पर चाह चौचक पियावत जानी। पान खैब त खाना खियब त जा हमके चूना लहादत जानी। ऐसा है भैया कि टाइम का रोना है, अब भी है इधर पर दुइये मिनट बाद उधर को होना है। जागम जाग भागम भाग टेम पर न खाना न पीना न सोना है। का करिएगा बहुत बहुत पाना है तो कुछ ना कुछ तो खोना है। अरे छोड़ा हो आव बैठ बतियाव दुई गाल, अब पूछे जो केहू की का हाल चाल, चकाचक ठीक ठाक ठीक है ठाक, कभी घन्ने घना कभी मुट्ठी भचना कभी ऊहो मना, बाकी पूछे जो केहू की का हाल चाल, चकाचक ठीक ठाक ठीक है ठाक। और अंतिम <clears throat> ये मुंबईया हिंदी, मराठी से जुड़ी हिंदी, और इसमें कोशिश की है। आमतौर पर कवि लोग आम आदमी की बात सुनते हैं और सत्ता तक पहुंचाते हैं। कभी-कभी सत्ता वालों की बात सुननी चाहिए, उनकी तरफ से भी बात आनी चाहिए, तो वो जो कहते हैं वो सुनने की कोशिश की गई है। जिद्धर को बैठा है जैसे बैठने का बिल्कुल बिंदास डोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। जिद्धर को बैठा है जैसे बैठने का बिल्कुल बिंदास डोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। ऐसा भी नहीं बेशक चीखने का चिल्लाने का, चोट जो है सो किधर है कितना दिखाने का सजाने का भजाने का, पर अपनी चोट से चिल्लाहट से हमारे चैन को चुप्पी को तोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं।
नहीं, ऐसा भी नहीं, बेशक चीखने का, चिल्लाने का, चोट जो है सो किधर है कितना दिखाने का, सजाने का, भजाने का, पर अपनी चोट से, चिल्लाहट से हमारे चैन को, चुप्पी को तोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं, कमाने का, खाने का, मौज जो मिले सो उड़ाने का, नहीं मिले don't worry, toll free number है घुमाने का, बताने का। बट how we managed एक plate dinner at the rate of rupees seven thousand only, this is a mystery. इसे हिंदी फिंदी में खोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। कमाने का, खाने का, मौज जो मिले सो उड़ाने का, नहीं मिले don't worry, toll free number है घुमाने का, बताने का। बट how we managed एक plate dinner at the rate of rupees seven thousand only, this is a mystery. इसे हिंदी फिंदी में खोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। दुनिया में आया है तो जीना तो पड़ेगा, जीवन है जहर अगर तब भी पीना तो पड़ेगा, पर अपने जीवन के जहर को हमारे जहर के जीवन में घोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। दुनिया में आया है तो जीना तो पड़ेगा, जीवन है जहर अगर तब भी पीना तो पड़ेगा, पर अपने जीवन के जहर को हमारे जहर के जीवन में घोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। जिधर को बैठा है जैसे बैठने का, बिल्कुल बिंदास, डोलने का नहीं, बोले तो जास्ती बात बोलने का नहीं। धन्यवाद।
आ, ये है हिंदी की ताकत और ये है डॉक्टर प्रकाश उदय की महाताकत। भाषा की ताकत को किस तरह से विस्तार पाती है हिंदी भोजपुरी में, मराठी भाषा में, और उसको कितनी खूबसूरती के साथ व्यंग्यात्मक ढंग से डॉक्टर प्रकाश उदय ने रखा। इसीलिए तो पहले प्रकाश हैं कि पहले उदय हैं कि पहले उदय होते हैं तब प्रकाशित होते हैं, आज तक काशी के लोगों को समझ में नहीं आया। बहुत बहुत बधाई। और अब हम कविता को देखिए, कविता मैंने शुरू में बताया था कविता करती क्या है। हमारा जीवन सचमुच जहर में घुला हुआ है। सांप और नेवले की लड़ाई आपने देखा होगा, सांप जहर से भरा हुआ है और वो सांप नेवला लड़ता है तो थोड़ी देर के बाद नेवला भागता है अपनी बिल में और वहां से एक जड़ी सूंघता है, फिर वापस आता है, लड़ता है और अंत में जीतता है। कविता शायद वही जड़ी है।
हम विष से लड़ रहे हैं और खास करके शहरों में तो वह विष और है। अज्ञेय की एक कविता है, सांप तुम सभ्य तो नहीं हुए, नहीं आया नगर में बसना, एक बात पूछूं उत्तर दोगे, फिर ये विष कहाँ से पाया, कहाँ सीखा डसना। उस दंश के वातावरण में रह करके अगर हमें जड़ी देती है, ताकत देती है, तो ये कविता देती है जिसके माध्यम से हम हंसने को मजबूर होते हैं, जिसके सामने हम हमारी संवेदना जागृत होती है, जिसके सामने हमारे भीतर का मन चित्त उद्दीप्त होता है। ऐसी कविता है। आइए कविता के भाव को थोड़ा सा परिवर्तित करें। हमारे बीच में जानी मानी कवित्री, गीत गायिका श्रीमती पूर्णिमा भारती जी हैं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं आप आवें और अपनी कुछ पंक्तियों से हम सबको सराबोर करें। पूर्णिमा जी।
मैं यहाँ उपस्थित सभी लोगों को प्रणाम करती हूँ और आशीर्वाद चाहती हूँ। हम लोग हिंदी दिवस मना रहे हैं और संचालक जी बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं। मैं एक बात कहना चाहती हूँ, मैं तो हास्य की कवित्री हूँ, तो गायिका <laughs> आपने कह दिया, तो तो मैं संचालक जी को विशेष प्रणाम करती हूँ, क्योंकि मैं कहना चाहती हूँ कि जो लोग अपने घर का संचालन अच्छे से नहीं करते हैं उनको हम लोग कभी सम्मेलन का संचालन दे देते हैं। और मैं उनके लिए उनके सम्मान में चार पंक्तियाँ देना चाहती हूँ। पहले कि आप जिधर से निकले, इनकी हंसी देखिए एकदम खिले खिले से बहुत अच्छा लग रहा है कि आप जिधर से निकले उधर गुलाब खिल गया, आप जिधर से निकले उधर गुलाब खिल गया, जमी से जैसे जमी से आसमान मिल गया। यूं तो कोरे पन्ने फाड़ फाड़ फेंका कई बार, झांका आपकी आंखों में पूरा किताब मिल गया। और ये अनिल जी बैठे हुए हैं ऊंचे मंच पे, बहुत अच्छा लग रहा है आज देख करके इनको। और इसी तरह ये सदियों से बैठे रहते हैं, आज कोई नया नहीं बैठे हैं। तो मैं कहना चाहती हूँ कि देखिए हिंदी दिवस मना रहे हैं, चार लाइन मैं हिंदी के लिए देना चाहती हूँ, इसके लिए फिर अपना काव्य पाठ करूँगी कि खेतों में जो अन्न उपजाता, खेतों में जो अन्न उपजाता वो किसान है हिंदी। खेतों में जो अन्न उपजाता वो किसान है हिंदी, अपने ही घर में मेहमान है हिंदी। खेतों में जो अन्न उपजाता वो किसान है हिंदी, अपने ही घर में मेहमान है हिंदी। हमारे टुकड़ों पर जो पले वो झाड़ते हैं अंग्रेजी, हमारे टुकड़ों पर जो पले वो झाड़ते हैं अंग्रेजी, कह दो इन अंग्रेज के औलादों से कि एक नया बिहान है हिंदी, एक नया बिहान है हिंदी। जरा आप लोग भी मेहनत करिए, ताली उली बजाइए, ऐसे जैसे लग रहा है कि सत्यनारायण जी का कथा सुन रहे हैं, ऐसे थोड़ा ही होगा। मेहनत तो कुछ करना ही पड़ेगा। हम लोग का इतना पानी बरस रहा था, आंधी तूफान से यहाँ पे आए हुए हैं, <laughs> ऐसे ही नहीं आए हैं। और देखिए आजकल बच्चों की बात करिए तो बच्चे कितने चालू हो गए हैं, ये मोबाइल नेट इन सब का उनके ऊपर क्या असर पड़ता है। एक विद्यार्थी से मैंने पूछा कि बेटा बताओ सोच और भ्रम में क्या अंतर होता है। बोला मैडम आप बहुत खूबसूरत हैं, ये हमारी सोच है। मैडम आप बहुत खूबसूरत हैं, ये हमारी सोच है, और हम अभी बच्चे हैं, ये आपका भ्रम है। चकाचौंध जी बैठे हुए हैं, हास्य सम्राट हैं, इतना ठहाका लगा रहे हैं, आप लोग भी लगा रहे हैं। मैं एक बात कहना चाहती हूँ कि जो पुरुष बाहर इतना ठहाका लगाता है, घर में जाते हैं मौनी व्रत धारण कर लेता है। उनसे आप कोई भी बात करिए, हूँ हाँ, इसके अलावा और कोई बात निकलती नहीं है। तो ऐसे ही चकाचौंध जी की पत्नी एक बार दौड़ी दौड़ी मेरे पास आई, बोली पूर्णिमा जी बताइए जिंदगी क्या है, मुझे भी समझाइए। बोली पूर्णिमा जी बताइए जिंदगी क्या है, मुझे भी समझाइए। मैंने कहा भाई जिंदगी का सफ़र तो सुहाना है, कभी खोना है कभी पाना है। मैंने कहा भाई जिंदगी का सफ़र तो सुहाना है, कभी खोना है कभी पाना है, लेकिन आप बताइए कि आपके राय में जीवन क्या है। तो बहुत विद्वान है इनकी पत्नी, बोली जीवन एक कठिन प्रश्न है, इसका हल नहीं मिलता। बोली जीवन एक कठिन प्रश्न है, इसका हल नहीं मिलता। मैंने कहा तो आप इतना दुखी क्यों हो रही हैं? अरे आपको हल नहीं मिला तो क्या हुआ, बैल तो मिला है। <laughs> मतलब बैल इंसान हो रहा है, हंसना सीख लिया तो। <laughs> हाँ, बैल तो मिला है। फिर मैंने उनसे पूछा कि भाभी जी आप पहले बहुत खुश रहा करती थी, आज क्यों इतना दुखी हैं? मैंने कहा भाभी जी आप पहले बहुत खुश रहा करती थी, आज क्यों इतना दुखी है? बोली मैं अपने पति की आवारा गर्दी से तंग आ चुकी हूँ, मैं अपने पति की आवारा गर्दी से तंग आ चुकी हूँ, इसीलिए दुखी हूँ। कल मैंने उन्हें सिनेमा हॉल में एक महिला के साथ देखा, कल उन्हें सिनेमा हॉल में मैंने एक महिला के साथ देखा। मैंने कहा तो वहीं पे आठ दस हाथ क्यों नहीं रखा?
मैंने कहा तो वहीं पे आठ दस हाथ क्यों नहीं रखा? बोली क्या करती, लाचार थी उस समय, मैं भी किसी के साथ थी। हमारे अनिल जी बैठे हुए हैं, अच्छे लग रहे हैं, इनको एक बार देख लीजिए। मुझे याद आ रहा है कि हम लोग बहुत बार कभी सम्मेलन किए हुए, पूरे हिंदुस्तान घूमे हुए एक साथ। तो एक बार अपने ससुराल गए, सासू जी ने खूब दूध दही घी मक्खन पनीर से इनका स्वागत किया। आठ दस दिन बाद जब वहाँ से आने लगे तो सासू जी ने कहा कि बेटा आठ दस दिन और रुक जाते तो अच्छा होता, नहीं तो आप चले जाएंगे तो मेरे घर जो दूध दही घी मक्खन पनीर सबकी सुविधाएं हैं, ये सारी सुविधाएं बंद हो जाएंगी। अब अनिल जी के समझ में आया नहीं, कुछ ट्यूबलाइट टाइप के हैं। बोले क्यों क्यों माता जी मेरे जाने से आपके घर दूध दही घी मक्खन पनीर की सुविधाएं बंद हो जाएंगी। माता जी ने कहा बेटा बात दरअसल ऐसी है कि मेरे भैंस का पड़वा मर गया है और आप जब से मेरे घर आए हैं मेरी भैंस आपको देखकर दूध दे रही है। अभी जब 2014 में चुनाव हो रहा था तो उस समय राहुल गांधी सब जगह घूम रहे थे, जाके लोगों के घर, दलितों के घर, जैसा रामदेव बाबा ने कहा। तो मैंने चार पंक्तियां मैंने उनके सामने उनसे बात की थी और जो निकला आप लोगों को समर्पित करती हूँ कि दलित के घर जाना, सोना खाना, हनीमून मनाना। दलित के घर जाना, सोना खाना, हनीमून मनाना। बाबा आप तो बाबा हैं, आपने ये सब कैसे जाना? बाबा आप तो बाबा हैं, आपने ये सब कैसे जाना? एक आग तो चल गई चलाने में, दूसरी भूल के भी मत चलाना। तो और बाबा रामदेव जब अनशन किए हुए थे तो किस मुद्रा में किए हुए थे और किस मुद्रा में भागे हुए थे, क्या पहन के, आप उस दृश्य को टीवी में जो आ रहा था या जो लोग देखे भी होंगे याद करिए। और चार पंक्तियां देना चाहती हूँ कि कल रात मेरे सपने में बाबा रामदेव आए, कल रात मेरे सपने में बाबा रामदेव आए, अनेक प्रकार के योगा सिखाए। मैंने कहा बाबा मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती हूँ। मैंने कहा बाबा मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकती हूँ क्योंकि मैं सलवार कुर्ता नहीं पहनती हूँ, क्योंकि मैं सलवार कुर्ता नहीं पहनती हूँ। बोले शीर्षासन करो। मैंने कहा कुछ तो लोक लाज से डरो। मैंने कहा कुछ लोग तो लोक लाज से डरो। बोले लोक लाज से डरता तो सलवार कुर्ता पहन के भागता।
लोक लाज से डरता तो सलवार कुर्ता पहन के भागता। और पगली तू भूल गई है क्या, इतिहास गवाह है। और पगली तू भूल गई है क्या, इतिहास गवाह है। जब जब नर और नारायण पे संकट पड़ा है, जब जब नर और नारायण पे संकट पड़ा है, उन्होंने नारी का ही पल्लू पकड़ा है, नारी का ही पल्लू पकड़ा है। नारी।
आपके, आप सभी को बड़े करीने के साथ गुनगुनाने का अवसर दिया पूर्णिमा भारती जी ने, और सचमुच वो हास्य और व्यंग की बहुत ही चर्चित कवयित्री हैं। और जहाँ तक संचालन आदि की बात है, मैं, मैं घर का भी संचालन करता हूँ और अच्छी तरह से करता हूँ। यहाँ तो मुझे पता था कि आप आ रही हैं, इसलिए मजबूरन मुझे करना पड़ा। और एक आपके सपने में बाबा जी लोग अभी आ रहे हैं, ये बड़ा खतरनाक है, ये खतरे की घंटी है। अब मुझे नहीं लगा कि अब चकाचौंध जी अगर आपको न समझा सके तो हम लोगों को समझाना पड़ेगा। आ, <laughs> तो ये बहुत बहुत धन्यवाद आपको। और हमारे बीच में चकाचौंध जी हैं। हम लोग एक बड़ा संकट है। अभी हम लोग शुरू शुरू में मैंने कहा कि मैं एक हास्य और व्यंग का झलक आपको दे रहा हूं अनिल चौबे के माध्यम से। तो अनिल चौबे ने बड़ी घोषणा किया कि मैं सबसे बड़ा कवि हूं और विश्व का तो सबसे बड़ा हास्य कवि है ही हूं। और जब दो दो आ जाएं एक माद में दो शेर और एक और बड़ा कवि आ जाए तो समाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि ढंग से दोनों शेर अपनी गुर्राहट को इधर उधर कर सकें और <laughs> और आप लोग उसका आनंद ले सकें। लेकिन बीच बीच में हम लोग थोड़ा बदलते रहेंगे। चकाचौंध जी हमारे बीच में हैं, इनके साथ गजब सब कुछ होता रहता है। चकाचौंध एक बार जंगल में जा रहे थे आधी रात में और इनको एक चुड़ैल मिल गई। चुड़ैल जानते होंगे आप, भयंकर चुड़ैल। और उसने कहा कि नहीं नहीं, अब आप क्यों कर रहे हैं, बैठिए बगल में। चुड़ैल ने कहा कि मैं तुम्हें खाऊंगी। तो हंसने लगे, ये हास्य के कवि हैं, हंसने लगे। तो उसने कहा अरे तुम डर नहीं रहे हो, तु, तुम मैं तुम्हें खाऊंगी। उसने कहा तू मुझे क्या खाएगी, तुम्हारी बहन तो मेरे साथ दस पंद्रह साल से रह रही है। बहुत बहुत है वो। अब हम थोड़ा क्रम को बदलें, अपने एक विद्यार्थी को भी हम सुने और सचमुच हम आमंत्रित करते हैं अपनी छात्रा राजकुमारी को, और एक ऐसा गीत जो शायद तिब्बत और भारत की जो आत्मा है उसमें बसा हुआ गीत, राजकुमारी।
सभी को नमस्कार। तो मैं आज आप सभी के समक्ष खड़ी होकर अपने हिंद के विषय में गाना गीत प्रस्तुत करना चाहूँगी। ऐ हिंद तेरी सरज़मीं से तिब्बत को तोहफा मिला है। ऐ हिंद तेरी सरज़मीं से तिब्बत को तोहफा मिला है। ऐ हिंद तुझको सलाम, ऐ हिंद तुझको सलाम, ऐ हिंद तेरी सरज़मीं से तिब्बत को तोहफा मिला है। ऐ हिंद तेरी सरज़मीं से तिब्बत को तोहफा मिला है। तेरी सरहद में आए हम, मिलता है आराम, तुझको हमारा सलाम। हम लेकर आए हैं वहाँ से गम का पैगाम, तुझको हमारा सलाम। तेरे ही वजह से हमारा, तेरे ही वजह से हमारा रास्ता निकला है। ऐ हिंद तेरी सरज़मीं से तिब्बत को तोहफा मिला है। ऐ हिंद तुझको सलाम, ऐ हिंद तुझको सलाम, तुझको सलाम, तुझको सलाम। धन्यवाद।
आ, मैं पूर्व कुल सचिव प्रोफेसर देवराज सिंह जी से अनुरोध करूंगा कि इस छात्रा को उत्तरीय प्रदान करके इसे सम्मानित करें। हमारे बीच में बहुत ही प्रतिष्ठित कवियों के साथ साथ, हास्य कवियों के साथ साथ जाने माने गीतकार बैठे हुए हैं और कुछ ऐसे महामनीन बैठे हुए हैं जिन्होंने गीत की विधा को और आगे ले जाकर के नवगीत के स्वरूप में आज के जीवन के संतरास को, आज के जीवन की विसंगतियां को, आज के जीवन का जो दंश जीने का है उसको बहुत ही खूबसूरती के साथ अपने गीतों में प्रस्तुत किया है। मैं बहुत आदर के साथ दैनिक जागरण के वरिष्ठ उप संपादक श्री हिमांशु उपाध्याय जी को, जिनकी पंक्तियां छोटे-छोटे पूर्वों की गांव जिंदगी, ऐसी जिंदगी की परिभाषा देने वाले रचनाकार को आमंत्रित करता हूं, हिमांशु उपाध्याय जी।
परमादरणीय कुलपति जी, मंच पर आदरणीय सिंह साहब, उपाध्याय जी, ओम धीरज जी, चौबे जी, कार्यक्रम का अभूतपूर्व संचालन कर रहे डॉक्टर रामसुधार सिंह जी, सामने पंक्ति में बैठे हुए हमारे कवि मित्रगण और आप सभी यहाँ सभागार में मौजूद प्रबुद्धजन, आप सभी को मेरा प्रणाम है। एक दो मुक्तक और एक छोटा सा गीत चाहूँगा पढ़ना। आज यह आज जिस मौके पे हम यहाँ उपस्थित हुए हैं वह हिंदी से संबंधित है, राजभाषा से संबंधित है। चार पंक्तियाँ हिंदी को लेकर आपके माध्यम से मैं ऊपर तक ले जाना चाहता हूँ कि हंसनी चाहिए, मुस्कुरानी चाहिए, हंसनी चाहिए, मुस्कुरानी चाहिए, फिर वही सूरत पुरानी चाहिए। हंसनी चाहिए, मुस्कुरानी चाहिए, फिर वही सूरत पुरानी चाहिए। और आपकी क्या अड़चने हैं आप जानिए, आपकी क्या अड़चने हैं आप जानिए, हिंदी अपने आसन पर आनी चाहिए। आपकी क्या अड़चने हैं आप जानिए, हिंदी अपने आसन पर आनी चाहिए। और एक आध मुक्तक और कि सत्य जब टूटता है कोई भी संभावना आशा नहीं होती। सत्य जब टूटता है कोई भी संभावना आशा नहीं होती। और प्यार की अभिव्यक्ति में अक्षर नहीं, शब्द नहीं, भाषा नहीं होती। प्यार की अभिव्यक्ति में अक्षर नहीं, शब्द नहीं, भाषा नहीं होती। और जी चलें अपने मुताबिक ज़िंदगी को, ज़िंदगी की कोई परिभाषा नहीं होती। जी चलें अपने मुताबिक ज़िंदगी को। और <clears throat> ज़िंदगी को लेकर एक छोटा सा गीत यदि राम सुधार जी ने अभी चर्चा की। अच्छा, इस मौके पर एक बात बताना आप लोग को, एक रहस्य की बात बताना, मैं उस, उस व्यामोह से अपने आप को अलग नहीं कर पा रहा हूँ। बनारस में बहुत कम लोग जानते हैं कि डॉक्टर राम सुधार जी बहुत अच्छे कवि हैं।
और आप सब भी जानते होंगे, शायद नहीं जानते होंगे, तो आज मैं यह रहस्य खोल रहा हूँ। कभी आपको अवसर मिले, खास करके छात्राओं से जो नया लिख रहे हैं, वो आप इनकी कविताएं जरूर सुनिएगा। राम सुधार जी बहुत बच रहे थे और अब की एक दूरदर्शन के कार्यक्रम में हमने और, हमने और ओम धीरज जी ने इनको ज़बरदस्ती उस कार्यक्रम में बैठा दिया। ये चाह नहीं रहे थे और आप यकीन नहीं मानेंगे, वह एपिसोड जो एपिसोड था दूरदर्शन का, वो बहुत चर्चित हुआ और राम सुधार जी की कविताएं बहुत सराही गईं, वह यूट्यूब पर भी चली। तो, अ, इसलिए आज बहुत बड़ा, बहुत अच्छा संचालन कर, पहली बार किसी कवि सम्मेलन का, अ, यह बहुत विद्वान व्यक्ति हैं, आप सभी जानते हैं, और एक विद्वतापूर्ण संचालन कर रहे हैं और पहली बार किसी कवि सम्मेलन का खूबसूरत संचालन करते मैंने आज हम सब आप इनको देख रहे हैं, इनको बहुत बहुत बधाई। मैं एक छोटा सा गीत ज़िंदगी के ऊपर, अ, पढ़ना चाहूँगा। ज़िंदगी है क्या, अ, सब बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें कही हैं, लिखी हैं, हमने भी कुछ चार छः दस पंक्तियाँ लिखी हैं और <clears throat> इसमें आम आदमी की ज़िंदगी है, एक व्यक्ति की ज़िंदगी है और जो परिस्थितियाँ हैं, घर घर की कहानी है। मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि <clears throat> छोटे छोटे पुरों की गांव जिंदगी, छोटे छोटे पुरों की गांव जिंदगी, कितनी अपरिचित पड़ाव जिंदगी, नदी में भंवर है भंवर में फंसी, नदी में भंवर है भंवर में फंसी, दोस्तों ये कागज की नाव जिंदगी, दोस्तों ये कागज की नाव जिंदगी, छोटे छोटे पुरों की गांव जिंदगी। और क्या है जिंदगी कि धूप जैसी जलती है छांव जिंदगी, धूप जैसी जलती है छांव जिंदगी, टूटे हुए कांच पे पांव जिंदगी, धूप जैसी जलती है छांव जिंदगी, टूटे हुए कांच पे पांव जिंदगी, धुआं धुआं शक्लें शक्लों की हद में, धुआं धुआं शक्लें शक्लों की हद में, गीली हैं लकड़ियां अलाव जिंदगी, गीली हैं लकड़ियां अलाव जिंदगी, छोटे छोटे पुरों की गांव जिंदगी। कविता लंबी है, लेकिन आखिरी बंद में पढ़कर अपनी बात खत्म करना चाहूँगा। एक व्यक्ति पूरी जिंदगी पूरी शिद्दत के साथ जीता है, लेकिन वो अंत में पाता क्या है, ये हम सबकी कहानी है। उस, उस बात को दो तीन पंक्तियों में मैंने कहने की कोशिश की है कि अपनों से ऐसा लगाव जिंदगी, अपनों से ऐसा लगाव जिंदगी, खुद से बेगाना बर्ताव जिंदगी। अपनों से ऐसा लगाव जिंदगी, खुद से बेगाना बर्ताव जिंदगी। दुश्मनों से उम्र भर जूझती रही, दुश्मनों से उम्र भर जूझती रही, अपनों से हार गई दांव जिंदगी, अपनों से हार गई दांव जिंदगी। छोटे छोटे पुरों की गांव जिंदगी। धन्यवाद।
उम्र भर दूसरों से जूझती रही, अपनों से हार गई दाव जिंदगी। ये इतना बड़ा सत्य है। एक बात मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि अगर आप लोगों का हाथ बगल वाले के जेब में नहीं है तो तालियां बजनी चाहिए ना। <laughs> और ये, ये संकट हमारे आदरणीय भिक्षु छात्र छात्राओं से नहीं है, क्योंकि उनको तो जेब ही नहीं है। जो जेब वाले लोग हैं उनसे खतरा है कि बगल वाले से थोड़ा सावधान रहिए। तालियां बजाइए, इन सभी रचनाकारों का उत्साहवर्धन होता है। अभी हिमांशु जी ने बहुत ही सुंदर एक गीत सुनाया और शुरू के मुक्तक में इन्होंने हिंदी की बात कहा, हिंदी के गौरव की बात कहा है। विश्व मानवता की भाषा हिंदी है। अपने बीच में एक ऐसे रचनाकार को बुला रहा हूं और शायद उनकी पंक्तियों से ही आमंत्रित करूं तो वो खुद समझ जाएंगी कि किसको बुलाया जा रहा है। और है भारत की आन बान है, अभिमान है हिंदी, इस देश के हर व्यक्ति का सम्मान है हिंदी, इस पर हो नाज क्यों नहीं हम सबको ऐ विभा, भाषा है अपने देश की पहचान है हिंदी। मैं आमंत्रित करती हूँ श्रीमती विभा सिंह को, जो एक जानी मानी कवयित्री हैं और वो अपनी गीत आए। <laughs> अभी उसी में पड़े हुए हैं क्या? <laughs> कविता तो समरस करती है, अभी आप लिंग में पड़े हुए हैं।
सबसे पहले आप सबको मैं प्रणाम करती हूँ। एक बार फिर से आप लोग के बीच में उपस्थित हुई हूँ। आप सभी को फिर से मैं प्रणाम करती हूँ। मैं चाहती हूँ कि एक बार जोरदार तालियां आप लोगों के लिए होनी चाहिए। और इन चार पंक्तियों से मैं इस कवि सम्मेलन में जो मेरा काव्य पाठ की भूमिका है मैं उसे शुरू करती हूँ, सुनिएगा।
जब हृदय से कोई प्रार्थना हो गई, जब हृदय से कोई प्रार्थना हो गई, पूर्ण जीवन की सब साधना हो गई, पूर्ण जीवन की सब साधना हो गई। बावरी पीर को जब कोई स्वर मिला, बावरी पीर को जब कोई स्वर मिला, गीत गजलों से सज के विभा हो गई, गीत गजलों से सज के विभा हो गई। बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहती हूँ कि इसी तरह की मंद मंद तालियां आप लोग की बजती रहनी चाहिए। और मैं कुछ पंक्तियां और आप लोग के बीच में पढ़ती हूँ, सुनिएगा। आप सब जानते हैं, मैं इन्होंने बताया मैं श्रृंगार की कवयित्री हूँ। आदेश हो अगर आपका तो मैं पंक्तियां वहाँ से शुरू करूँ। पढ़ती हूँ, सुनिएगा। लोग क्यों प्यार निभा करके तोड़ देते हैं, लोग क्यों प्यार निभा करके तोड़ देते हैं, एक अनमोल रतन पाके छोड़ देते हैं, एक अनमोल रतन पाके छोड़ देते हैं। निभाना प्यार तो सीखो गुलाब फूलों से, निभाना प्यार तो सीखो गुलाब फूलों से, जो टूट कर भी दो दिलों को जोड़ देते हैं, जो टूट कर भी दो दिलों को जोड़ देते हैं। मैं देख रही हूँ कि तालियां अच्छी बज रही है क्योंकि हमारे जैसे लोग यहाँ उपस्थित हैं। और कुछ पंक्तियां और मैं आप लोग के बीच में पढ़ती हूँ, सुनिएगा। ख्वाब खुद की आंखों में देखना जरूरी है, आंसुओं के दरिया को रोकना जरूरी है, आंसुओं के दरिया को रोकना जरूरी है। गमज़दों की बस्ती में आ गए हैं दीवाने, गमज़दों की बस्ती में आ गए हैं दीवाने, किसको दिल दिया जाए सोचना जरूरी है, किसको दिल दिया जाए। बहुत बहुत धन्यवाद। अरे ये चार पंक्तियां मुझे बहुत पसंद है जो मैं आप लोग के बीच में पढ़ना चाहती हूँ, सुनिएगा। हर वक्त जहर पीने का एहसास दे दिया, हर वक्त जहर पीने का एहसास दे दिया, होठों की घनी पाखुरी को प्यास दे दिया, होठों की घनी पाखुरी को प्यास दे दिया, दिल को सजा सजा के अयोध्या किया मगर, दिल को सजा सजा के अयोध्या किया मगर, दुनिया ने मेरे राम को वनवास दे दिया, दुनिया ने मेरे राम को वनवास दे दिया। और मैं एक गीत पढ़ना चाहती हूँ। मैं प्रेम की पुजारन हूँ, प्रेम की पूजा करती हूँ और गीत वहीं से मैं प्रारंभ करती हूँ, सुनिएगा आप लोग। लेकिन गीत पढ़ूँ तो उसमें तालियां आपकी बजनी चाहिए। मैं गीत पढ़ती हूँ, सुनिएगा। प्यार का अनहद बोल है, प्यार की भाषा मौन, जग में प्यार के रंग से भला बचा है कौन। प्रेम भरी बंसी कान्हा की, प्यार भरी बंसी कान्हा की, जब भी बोलेगी कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। हाँ, प्रेम भरी बंसी कान्हा की, प्यार भरी बंसी कान्हा की, जब भी बोलेगी कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। जिस पर कोई जोर चले ना और लगे ना पहरा, प्यार तो अपने मन का मालिक खुद का राजा ठहरा। इसके मीठे बोल रसीले घाव मगर है गहरा, अंतर मन में पीर सुलगती ऊपर रंग सुनहरा। प्रेम दीवानी मर जाएगी, प्रेम दीवानी मर जाएगी, राज न खोलेगी।
कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। हाँ प्रेम भरी बंसी कान्हा की, प्यार भरी बंसी कान्हा की, जब भी बोलेगी, कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। आज मंच पे हमारे बड़े भैया अनिल चौबे जी बैठे हुए हैं, सामने हमारे अंकल जी बैठे हुए हैं, आंटी जी, आप सबको प्रणाम करती हूँ। बहुत आप लोग के बीच की छोटी बेटी हूँ, मैं चाह रही हूँ कि आप लोग का भी आशीर्वाद मिले और मैं ये गीत पढ़ती हूँ, सुनिएगा। प्रेम भरी बंसी कान्हा की, प्यार भरी बंसी कान्हा की, जब भी बोलेगी कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। मथुरा बैरी होवे चाहे वृंदावन हो दुश्मन, खुशी मिलन की मिले की चाहे विरह की डस लेना गम। प्यार ने माना है कब आखिर प्रतिबंधों का बंधन, कृष्ण बिना है राधा जैसे सांस बिना हो जीवन। प्यार की खातिर कांटों पर भी, प्यार की खातिर कांटों पर भी हंस कर सो लेगी, कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। हाँ प्रेम भरी बंसी कान्हा की, प्यार भरी बंसी कान्हा की, जब भी बोलेगी कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। और सर मैं आपको ये पंक्तियां समर्पित करती हूँ, सुनिएगा। शीश महल का वैभव हो या जंगल की वीरानी, अपनी प्रेम तपस्या हर पल अपनी प्रेम कहानी। शीश महल का वैभव हो या जंगल की वीरानी, अपनी प्रेम तपस्या हर पल अपनी प्रेम कहानी। अपने धुन की पक्की जोगन हार कभी ना मानी, मोहन के मन बसी विभा तो हो गई राधा रानी। प्रेम पुजारन कुछ भी कर लो, प्रेम पुजारन कुछ भी कर लो, प्रेम ही घोलेगी, कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी। हाँ कोई युग हो बनकर बावरी राधा डोलेगी।
बहुत बहुत बधाई अपने इन प्रेम प्रेम गीतों के साथ, प्रेम गीतों के साथ ये विभा हमारे बीच में थी। और सचमुच प्रेम तो जीवन का सार तत्व है। अगर हमारे जीवन में प्रेम ईश्वरीय वरदान है, प्रेम स्वयं ईश्वर है, अगर हम प्रेम से वंचित हुए तो हम ईश्वरत्व से वंचित हो गए। और बनारस के एक बड़े गीतकार की पंक्तियां उधार लेकर के कहूं, गीत जिस दिन मोहब्बत के मर जाएंगे, टूट कर हम उसी दिन बिखर जाएंगे। हमें टूट से बिखरने को बचाता है प्रेम, हमें जोड़ता है, हमें ताकत देता है। ऐसे कृष्ण की बांसुरी और राधा के बावरीपन के सुंदर गीत विभा ने हमारे सामने प्रस्तुत किया। अब आइए थोड़ा सा रस बदलें। मैं आपको एक क्षमा के साथ चाहता हूं कि हमारे कुछ मित्रों ने, संस्थान के लोगों ने कविता सुनाने की जिज्ञासा जाहिर की थी, लेकिन हमें किसी भी कीमत पर साढ़े चार पौने पाँच तक यह कार्यक्रम समाप्त करना है, कुलपति जी को जाना है, इसलिए हम केवल अपने कवियों को सुनेंगे। और मैंने कहा ना कि जब एक माद में दो शेर आ जाएं तो थोड़ा संकट जरूर होता है। और सुनवा दें? नहीं नहीं, मेरा नहीं, नहीं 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 नहीं, तो एक <laughs> नहीं नहीं मेरी नहीं, एक हमारे बीच में हास्य रस के जिसको महारथी कहते हैं हम, अब ये तय करेंगे लोग अनिल चौबे जी और वो दोनों। वैसे अगर आप लोग चले जाएंगे, हाल खाली हो जाएगा, तो मैं दोनों व्यंग्य कवियों की कुश्ती कराऊंगा, जो जीतेगा वही सबसे बड़ा कवि होगा। कल बता दूंगा आप लोगों को। <laughs> तो नहीं नहीं, बहुत अच्छा। हमारे बीच में डॉक्टर अजय कुमार श्रीवास्तव जी, जो चकाचौंध ज्ञानपुरी के नाम से जाने जाते हैं। और एक बात बताऊं कि जितने किस्से अजय चौबे के मशहूर हैं शहर में, उससे बढ़ करके 150 किस्से जो हैं चकाचौंध ज्ञानपुरी जी के हैं। चकाचौंध ज्ञानपुरी जी ने अपने पड़ोसी से एक दिन कहा कि भाई बड़े दुख की बात है, देख रहे हो हमारी बीबी जो है दूसरे पड़ोसी के साथ, गार्ड के साथ, चौकीदार के साथ जा रही है पिक्चर देखने। तो पड़ोसी ने कहा कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, तुम भी जाओ साथ साथ। तो उन्होंने कहा कि क्या जाऊं, वो पिक्चर मेरी देखी हुई है। नहीं गए बेचारे। तो ऐसे चकाचौंध जी हमारे बीच में है, अपनी हास्य कविताओं से थोड़ा हंसाएं आपको, खुलें आप लोग, यह मेरा लक्ष्य है। मैं आमंत्रित करता हूं बहुत ही आदर के साथ चकाचौंध ज्ञानपुरी जी को।
परम आदरणीय माननीय कुलपति महोदय जी, परम आदरणीय प्रोफेसर आर के उपाध्याय जी, कुल सचिव Tibetan संस्थान, पूर्व कुल सचिव प्रोफेसर सिंह साहब, प्रोफेसर चौ-, चौबे जी, अनिल चौबे जी उपस्थित यहाँ पर मेरे सभी मित्रों, समय की सीमा बांध दी गई है, सवा चार हुआ, साढ़े चार तक प्रोग्राम खत्म करना है। <laughs> अब मैं सोच रहा हूं मैं कहां से शुरू करूं। हम लोग तो अभी भाई साहब बता रहे थे कि हमारी पत्नी किसी के साथ सिनेमा देखने गई थी। आज मैं जाके पत्नी को बहुत डांटूंगा कि अपने घर की बात अपने मैके वालों को क्यों बता देती। देखिए, आप लोग ऐसे समय में, संकट के समय आप लोग हैं कि जब कोई किसी का नहीं सुन रहा है, अब आप लोग कविता सुनने के लिए बैठे हैं। हाँ? ये इतना संकट हमारे यूपी में, बाप का बेटा नहीं सुन रहा है, वो अखिलेश हो रहा है। हाँ? मां का बेटा नहीं सुन रहा है, वो कैलाश घूम रहा है। एक आदमी है जो किसी की नहीं सुन रहा है, बस अपने मन की बात कर रहा है। और एक ऐसा है कि जिसका कोई नहीं सुन रहा है, वो केजरीवाल हो रहा है। अभी एक हफ्ते पहले मैं बॉम्बे जा रहा था फ्लाइट में, तो बगल में अगल बगल वाले पूछते हैं, तो उसने मुझसे पूछा बगल वाले ने कि आप कौन हैं? मैंने पूछते हैं कि बैठने पर, मैं, मैंने कहा मैं कवि हूं, कवि। फिर मैंने उलट कर उससे पूछा कि आप कौन हैं? बोला मैं बहरा हूं। इ-, इतना संकट आ गया है कवियों पर, <laughs> कोई सुनना नहीं चाह रहा है। लेकिन आप लोग के धैर्य की पराकाष्ठा है कि आप कवियों को सुन रहे हैं, कवित्रियों को देख रहे हैं। हाँ, नहीं, ये आप लोग का चरित्र ही है, ये मनुष्य का ऐसा होता है। <clears throat> Vibha जी के बाद मुझे आपने बड़े भाई साहब राम सुधार जी ने, जो देश के प्रख्यात संचालक हैं, साहित्यकार हैं, कवि हैं, प्रोफेसर हैं, समीक्षक हैं, उन्होंने मुझे विभा जी के बाद खड़ा कर दिया। वो कोकिला हैं, कहाँ कौआ को।
<laughs> समझ ही नहीं आ रहा है मैं शुरू कहां से करूं, लेकिन राष्ट्र की वंदना वंदन से कम नहीं होती। राष्ट्र की वंदना वंदन से कम नहीं होती, मातृ की वंदना अभिनंदन से कम नहीं होती। चुटकी से उठा माथ से लगा ले, sarnath की धूल चंदन से कम नहीं होती। देखिए, अभी लाफ्टर एक्सप्रेस का वो था, शूटिंग थी, तो मैं गया था। अमिताभ बच्चन उसमें चीफ गेस्ट थे, अमिताभ जी। तो आधे घंटे विलंब से आए वो, आधे घंटे विलंब से आए और बोले सॉरी सॉरी, और, अम, रेड लाइट होती गई, तो जिसके वजह से अनिल जी, हाँ, ज-, जिसके वजह से विलंब हो गया और आने में मुझे देर हुई। मैं खड़ा हुआ तो मैंने कहा हम तो बनारस से आए हैं, और बनारस वाले जब रेड लाइट होता है तो चलते हैं। ये बनारसी पहना है, रेड लाइट हो। एक बनारसी से मैंने पूछा रेड लाइट हुआ तो काहे को चल रहे हो? बोला हम मर्द हैं, कोई डरते हैं क्या? अच्छा, ग्रीन हुआ तो रुक गया, ग्रीन हुआ तो रुक गया। हम क्या ग्रीन पे रुक क्यों गए? बोला दाल में कोई काला नजर आता है। एक बुढ़िया रेड सिग्नल क्रॉस कर गई, अहो ट्रैफिक पुलिस सीटी मारता रहा, सीटी मारता रहा, बुढ़िया रुकी नहीं, बुढ़िया उस पार जाके रुकी गोदौलिया पर। वो ट्रैफिक वाला पुलिस जो था वो क्रॉस करके वही पहुंच गया और हाथ पकड़ के बोला ए बूढ़ा, हम कब्बे से सीटी मारा थी तो कि सुनाई नहीं पड़ा था। बुढ़िया बोली ए बचवा, ये उम्र सीटी सुने का है। जब सुने का उम्र रहल तब तू कहाँ रहल, मर की रहनू नहीं तो। तो ये बनारस है, मस्ती का शहर है, आनंद का शहर है, और यहाँ पे हास्य बिखरा हुआ है। हास्य के लिए अब जैसे पूर्णिमा जी के लड़का छोट पोता है, उसे मैंने पूछा कि अगर तुम्हारे मम्मी को एक लाख रुपया दे- तुम गणित जानते हो? तो बोला हाँ मैं गणित जानता हूँ। तो मैंने कहा तुम्हारी मम्मी को अगर एक लाख रुपया दे दिया जाए, दस परसेंट के हिसाब से वो एक साल में कितना लौटाएंगी? लड़का बोला कुछ नहीं। मैंने कहा तुम गणित के बारे में कुछ नहीं जानते? बोला आप मेरी दादी के बारे में कुछ नहीं जानते। मैंने कहा क्यों? जिक्का बोली जिसका लिया कभी नहीं दिया।
हाथ से कहीं से उठाया जा सकता है। आइए मैं एक कविता सुनना, समय की सीमा है तो हंसे तो हंसाता है लोग बहुत देर तक, लेकिन माननीय कुलपति जी को जाना भी है। तो, तो एक कविता मैंने नई लिखी है, लिखी बहुत दिन से, लेकिन सुनाने की हिम्मत नहीं हुई कहीं, क्योंकि वो मंच रहते हैं बड़े, अब आदमी कोई नया तीर छोड़ता नहीं, पुराने तीर छोड़ता रहता है। लेकिन आज मैं ये नया तीर छोड़ना चाह रहा हूं कि देखता हूं कि ये यहाँ पे चलेगा कि नहीं। अगर यहाँ चल गया तब तो आगे चलेगा ये पूरे देश में, और नहीं चला तो बंद, डायरी में रह जाएगी। तो, तो ये कविता देखिए लगातार आप देखते होंगे। जय गिलास पानी मिल जाएगा क्या? ऐसा आप क्या किया जाए, चौबे जी जहां रहेंगे वहां पानी मांगना ही पड़ेगा ना। <laughs> तो देखते हैं कि भूख से इस देश में आज़ादी के सत्तर वर्ष हो गए, लेकिन अभी भी लोग भूख से मर रहे हैं। ये बहुत पीड़ा की बात है। मैंने भी भूख का अनुभव किया, एक दो दिन मैंने नहीं खाया खाना, मिला ही नहीं खाया क्या, भूख का अनुभव किया तो उस पीड़ा से उस व्यंग निकली, तो ये आत्मा से निकली हुई कविता है। भैया रख दो पानी बस, एक गिलास और दे दो, ले ले ये भी दे दे यार। ए भैया, ए, ए, अरे यार, <laughs> अरे यार मोदी मत बने यार, <laughs> सब कुछ त्याग करा देगा, रहेगा क्या। भूख की तड़पन में आंखों वाला भी अंधा लगता है। सुनिए सर, माननीय कुलपति जी आपके चरणों में ये समर्पित है, और ये कविता अगर ये आज जम गई तो मैं पूरे देश में सुनाऊंगा, तालियां ठाका, नहीं जम गई तो हमारा क्या, ये तो यहीं पे खत्म हो जाएगा मामला, क्योंकि बात तो बाहर जाएगी नहीं ज्यादा। ये तो हाँ, बाहर ले जाएंगे तो नीचे ले जाएंगे, जमे नहीं चका चौन जी वहां पे। हाँ। एक बार जोरदार तालियां बजाइए, लगे कि आप कविता सुनेंगे, क्योंकि मैं व्यंग का छोटा सा कवि हूं और मैं व्यंग ही लिखता हूं, व्यंग के माध्यम से हास्य पैदा करता हूं। आइए कि भूख की तड़पन में आंखों वाला भी अंधा लगता है, सूखी रोटी का टुकड़ा भी पूनम का चंदा लगता है। सूखी रोटी का टुकड़ा भी पूनम का चंदा लगता है, और बड़ी बड़ी योजनाओं के ये क्या कहने, मुझको तो सब ये उनका गोरख धंधा लगता है, उनका गोरख धंधा लगता है। आधी रात को फुटपाथ पर सोए हुए, आधी रात को फुटपाथ पर सोए हुए गरीब लोगों को पुलिस वाला डंडे मार मार कर उठा रहा था। मैं उधर से जा रहा था, पूछा ऐसा क्यों कर रहे हो? वो बोला हम आपको क्या बतावें, प्रधानमंत्री का आदेश है एक भी भूखा सोने न पावे। मैं उस दिन तड़प कर रह गया। मैं उस दिन, बड़े भैया ये आप सुनिए कविता, क्योंकि आप समीक्षा लिखेंगे, लिखे भी हमारे ऊपर हैं। ये मैं उस दिन तड़प कर रह गया जिस दिन पता चला कि फला गांव का फला आदमी भूख से मर गया। फला गांव का फला आदमी भूख से मर गया। इस समाचार से मैं बिखर गया। दौड़ा दौड़ा क्षेत्र के सांसद के पास गया, दौड़ा दौड़ा क्षेत्र के सांसद के घर गया। सांसद को बताया कि फला गांव का फला आदमी भूख से मर गया था। तो यह दुख का समाचार, यह सुनते ही उनके चेहरे पे छाई बसंत बहार। पेप्सी की बोतल थमाए, बोले बहुत अच्छी खबर ले आए। पेप्सी की बोतल थमाए, बोले बहुत अच्छी खबर ले आए। हाँ ये लीजिए लीजिए, कुछ रुपए जेब में रख लीजिए और भूख से मरने वालों की संख्या रोज मुझे दिल्ली भेजते रहिए। ये लीजिए लीजिए, कुछ रुपए जेब में रख लीजिए और भूख से मरने वालों की संख्या रोज मुझे दिल्ली भेजते रहिए। मैं इस प्रश्न को संसद में उठाऊंगा। जनता को भूखों मारने के आरोप में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाऊंगा। वो तो भूख से मर गया, पर इस सरकार को तो मैं कच्चे चबा जाऊंगा। वो तो भूख से मर गया, पर इस सरकार को मैं कच्चे चबा जाऊंगा। मैंने खाद्य मंत्री, फूड मिनिस्टर को, मैंने खाद्य मंत्री को फोन लगाया, मंत्री जी को भोजन करते हुए पाया। मैंने खाद्य मंत्री को फोन लगाया, मंत्री जी को भोजन करते हुए पाया। मंत्री जी को बताया फला गांव का फला लोग भूख से मर गए। मंत्री जी बोले अरे आप रह गए। उन्होंने सुझाया, उन्होंने सुझाया कि एक काम करते रहिए, लोग भूख से न मरने पावें, इसलिए उन्हें थोड़ी थोड़ी देर पर राशन कार्ड दिखाते रहिए।
बोले काम करते रहिए, लोग भूख से न मरने पावे, इसलिए थोड़ी थोड़ी देर पर उन्हें राशन कार्ड दिखाते रहिए। हम डीएम के बंगले आए, हम डीएम के बंगले आए, डीएम मुझे देखते ही गुर्राए। हम डीएम के बंगले आए, डीएम मुझे देखते ही गुर्राए। बोले सरकार को बदनाम कर रहे हैं, बोले सरकार को बदनाम कर रहे हैं, विरोधियों के हाथ खेल रहे हैं, घूम घूम कर घूम घूम कर अनर्गल प्रचार कर रहे हैं, प्रलाप कर रहे हैं, ये बताइए डीएम हम हैं कि आप? मैंने कहा माई बाप, माई बाप हैं तो आप। तो बोले पोस्टमार्टम की रिपोर्ट पढ़ा है, पोस्टमार्टम की रिपोर्ट पढ़ा है, वो भूख से नहीं अजीर्ण और अपस से मरा है, वो भूख से नहीं अजीर्ण और अपस से मरा है। यहां सबूतों का सिलसिला है, उसकी लाश गेहूं के बोरे में लिपटा मिला है। यहां सबूतों का सिलसिला है, उसकी लाश भी गेहूं के बोरे में लिपटा मिला है। इस सरकारी तर्क से सर झुक गया मेरा शर्म से, लेकर मन में विश्वास चल दिया लोकतंत्र के पहरेदारों के पास। अखबार के दफ्तर में आया, संपादक ने पास बुलाया। उपाध्याय जी, अखबार के दफ्तर में आया, संपादक ने पास बुलाया, बोला क्या खबर लाए हो? मैंने कहा अनर्थ हो गया, फला गांव का फला आदमी भूख से मर गया। वो बोले मैं सुबह से परेशान था, हेडलाइन क्या दूं, हैरान था। मैं सुबह से परेशान था, हेडलाइन क्या दूं, हैरान था। इस समाचार से तो मेरा काम चल जाएगा, आज का अखबार तो हाथों हाथ बिक जाएगा, आज का अखबार तो हाथों हाथ से हाथों हाथ बिक जाएगा। लोकतांत्रिक बहेलियों से होकर उदास, लोकतांत्रिक बहेलियों से होकर उदास, लौट आया एक कवि मित्र के पास। मैंने उसे पूरी घटना बताई तो उसकी आंखों में एक अजीब रोशनी पाई। मैंने उसे पूरी घटना बताई तो उसकी आंखों में एक अजीब अजीब रोशनी पाई। बोला thank God, मुझे तो आज मिल गया कविता का प्लाट। बोला thank God, मुझे तो आज मिल गया कविता का प्लाट। एक सुंदर सी कविता बनाऊंगा, पत्र पत्रिकाओं में छपाऊंगा, टीवी चैनलों पर आऊंगा, टीवी चैनलों पर आऊंगा, एक बड़ा स्टार पोएट बन जाऊंगा, लाखों कमाऊंगा। सुन ले चकाचौंध, आज नहीं तो कल पद्मश्री जरूर पाऊंगा।
बगल में खड़े एक सेठ से मैंने कहा, सेठ जी सुना है आप तो दान पुण्य महात्म बहुत करते हैं, सुना है आप दान पुण्य महात्म बहुत करते हैं, यह उसी गांव का आदमी, यह उसी गांव का आदमी मरा है जिस, जिस गांव में आप रहते हैं, उसी गांव का आदमी मरा है जिस गांव में आप रहते हैं। सेठ बोला, मारो को कसूर, मर गया मरनो तो ससुर। लैंग्वेज सुनिए आप। सेठ बोला, मारो के कसूर, मरनो तो मर गया ससुर, कल ही तुम्हारे पास तो आया, मैंने उसे बहुत बहुत समझाया कि भाया ये कुछ रुपए ले जा और बदले में पत्नी का मंगलसूत्र रख जा। मैंने बहुत उसे समझाया, ये कुछ रुपए ले जा, बदले में अपने पत्नी का मंगलसूत्र रख जा। कवि जी हमारे समझ में तो यही आता है कि मृत्यु उसके भाग में लिख दिया था विधाता। कवि जी मेरे भाग, मेरे समझ में तो यही है आता कि मृत्यु उसके भाग में लिख दिया था विधाता। यदि मैं रुपयो दे दियो हो तो, तो का थारा बाप लौटाता। यदि मैं रुपयो दे दियो हो तो, तो का थारा बाप लौटाता। तभी एक धर्मनिरपेक्ष, अंतिम कुछ पंक्तियां, तभी एक धर्मनिरपेक्ष नेता ने पूछा, कवि जी वो हिंदू था या मुसलमान? मैंने कहा श्रीमान वह न तो हिंदू था न तो था मुसलमान, वो तो था भारत मां की संतान। यह सुनते ही नेताजी बोले, फिर अपना सर क्यों खपाते हैं? नेताजी बोले, फिर अपना सर क्यों खपाते हैं? चलिए रोजा खोलने का समय हो गया है, कल्लू मियां क्या मुर्गा खाते हैं? रोजा खोलने का समय हो गया है, कल्लू मियां, कल्लू मियां क्या रोजा मुर्गा खाते हैं? वो भी भूख को कर सकता था परिभाषित। अंतिम पंक्तियां कि वो भी भूख को कर सकता था परिभाषित, भ से पैदा कर सकता था देश में भय, ऊ से उठा सकता था हाथ में बंदूक, ख से खा सकता था समाज का छंद और लय। वो भी बन सकता था माओवादी, आतंकवादी, नक्सलवादी, अलकायदा, पर वो जानता था कि इससे क्या फायदा, पर वो जानता था कि इससे क्या फायदा। वो तो महान देशभक्त था, शहीद था, जो भूख से नहीं डरा था। भूख के कारगिल में पीठ दिखाकर नहीं, पेट के बल भूख से लड़ते लड़ते मरा था, भूख से लड़ते लड़ते मरा था, लड़ते लड़ते मरा था। Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे डॉक्टर अजय कुमार श्रीवास्तव, चकाचौंध ज्ञानपुरी। और हास्य से थोड़ा इतर हट करके व्यंग्य से एक गहरी पीड़ा, हास्य और व्यंग्य में ये अंतर भी हुआ करता है साहित्य की दृष्टि से, बहुत कुछ सोचने को मजबूर करता है व्यंग्य हमें, और उस व्यंग्य की गहराई से कैसे छिछल करके हास्य आता है। देश की वर्तमान काल स्थिति को बहुत अच्छे तरह से इन्होंने व्यक्त किया। और अब ये मान लीजिए कि यहाँ आपका यह व्यंग्य यहाँ से तालियां पाया है तो वो चौंकरेगा पूरे देश भर में, चारों तरफ। बहुत बहुत बधाई आपको। हमारे बीच में हमारे आमंत्रित कवियों में श्री जेपी सिंह जी उपस्थित हुए हैं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आप हमें अपना काव्य पाठ करें और संस्कृत विभाग के अध्यक्ष डॉक्टर चतुर्वेदी जी से अनुरोध करता हूं कि आप जेपी सिंह जी को सम्मानित करें। आए सर।
मंच पर आसीन मुख्य अतिथिगण एवं वरिष्ठ अधिकारीगण एवं हमारे सभी वरिष्ठ कविगण, उपस्थित सज्जनों, मेरा नाम जेपी सिंह है। मैं इधर पावर ग्रिड कॉरपोरेशन भारत सरकार का उपक्रम है, उसमें इंजीनियर हूँ। अभी मैं थोड़ा सा विलम्ब जरूर हुआ, ढेर सारी कुछ प्रस्तुतियाँ मुझे देनी थी, लेकिन अब समय नहीं है, समय का अभाव है। जैसा आप लोग आज्ञा देंगे वैसा कर सकते हैं। बड़ा अच्छा लगा, ये मौका मिला मुझे, बहुत ही अंतरात्मा में ये खुशी का अनुभव हो रहा है मुझे, और ये अनुभूति एहसास दिलाती है कि हमारे वरिष्ठ कविगण क्या-क्या चीज़ सुनाए होंगे। मेरी अनुपस्थिति में मैं तो पा नहीं पाया। मैं यही चाहूँगा कि आप सभी लोग मुझे आशीर्वाद दें और इस चीज़ को। ये भोलेनाथ की नगरी है। मेरे विचार में ये आया कि वंदे मातरम का उद्घोष होना चाहिए, तो कुछ पंक्तियाँ जो है, कुछ पंक्तियाँ प्रस्तुत है, उसको गौर से आप लोग ध्यान दें इस बात को। शीर्षक है रसदार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम, उन्मुक्त गद गद कंठ से ललकार वंदे मातरम।
आर्य के ही हड्डियों से इस धरा की परत है। यह देश भारत वर्ष ही आखिर तो आर्यावर्त है। ऋतुराज में अलवृंद का गुंजार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम। करते नमन नित मातु को कर बंदना वे आर्य हैं। करते घृणा विद्रोह जो समझो कि वे अनार्य हैं। आर्य के संतान का, आर्य के संतान का हुंकार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम। विश्व में जिसने जलाया ज्योति अद्भुत ज्ञान का, नाम भी जिसने कमाया विश्व में सम्मान का, राष्ट्र के सम्मान का यह प्यार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम। निज धर्म निरपेक्षता का चयन अब है पाट कर, कर दिया जो रक्त रंजित हिंदुओं को चाट कर। ओ धनंजय कर दिया टंकार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम। राम राधा कृष्ण शंकर शेष माँ सीता जहां, वेद शास्त्र पुराण पावन उपनिषद गीता जहाँ, शिव गले के नाग का फुंकार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम। अस्मिता गौरव कला रखती प्रतीकों को अमन, नि-, निज देश के अभिमान का गुलजार करती हो चमन, वह राष्ट्रवादी चाहिए सरकार वंदे मातरम। बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम, रसधार वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।
बह चली अब देश में रसधार वंदे मातरम, यह राष्ट्रीय गीत श्री जेपी सिंह जी ने सुनाया हम लोगों के बीच में। बहुत बहुत धन्यवाद सब। अब हम अपने, अ, संस्थान के दो लोगों को क्रम से आमंत्रित करेंगे अपनी छोटी-छोटी कविताओं के साथ है। अ, सपन कुमार चटर्जी, अनुभाग अधिकारी वित्त, केंद्रीय उच्च तिब्बती शिक्षा संस्थान, अगर हमारे बीच में है तो आप आवें और अपनी कविता को, अ, जितना भी संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत कर सकें, क्योंकि हमारे बहुत महत्वपूर्ण गीतकार अभी बचे हैं जिनको हमें सुनना है।
माननीय कुलपति महोदय जी, कुलसचिव महोदय जी, हमारे सभी वरिष्ठ विद्वानगण, उपस्थित साथियों, आ, कल शाम को ही हमको डॉक्टर रामजीत सिंह जी ने बताया कि ऐसा कविता है, तो शाम को जो गोधूली वेला है मैंने उस पर लिख डाला है। अरुण लालिमा सी मुखरित तन्मय विसरित नव जीवन का, आगोश में भरती चली आ रही संध्या परी दिग दिगंत का। शांत क्लांत सा पथिक चलता पथ पर का, अरे पथिक तू कहाँ जा रहा है, पुकारती परी तुझे दिग दिगंत का। विचार लो यदि तुम पथिक हो, छोड़ कहाँ जाते इस उपवन को, निरंतर तुम्हें पुकार रही है, अपना लो इस निर्जन को।
पथिक बोला, पथिकों के देश में किसी पथिक के अन्वेष में या लुटाने अपनी तन्हाई या तो फिर बनने बेवफाई। जिंदगी भर साथ रही नेकी और बदाई, तेरे पीछे पीछे चली तेरी ही तो परछाई। तू तो बिल्कुल ही है पराई, चली जा तुझे देता हूँ बधाई, चली जा तुझे देता हूँ बधाई, चली जा तुझे देता हूँ बधाई। मैं आप लोगों के लिए दो शब्द कहना चाहूँगा। मुस्कुराते हुए चमन में जब तुम मेहमानी करोगे, मुस्कुराते हुए चमन में जब तुम मेहमानी करोगे, अरे लूट लोगे कली का तबस्सुम और फूल को पानी पानी करोगे। मुस्कुराते हुए चमन में जब तुम मेहमानी करोगे, लूट लोगे कली का तबस्सुम और फूल को पानी पानी करोगे। अगर मैं मोहब्बत का दावा न करता तो हीर को भी प्यार रांझा न करता। अगर मैं मोहब्बत का दावा न करता तो हीर को भी प्यार रांझा न करता। और निगाहें सलामत तो उजाले बहुत हैं, एक हम ही नहीं यहाँ हुस्न वाले भी बहुत हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बधाई हो सपन कुमार जी को। दो गीत उन्होंने सुनाया और आप शायद अनुमान कर सकते हो इसमें से एक गीत 25 साल पहले का था और एक गीत आज के, एक संतरास था और एक पीड़ा थी। और आपके सचमुच गीतों को <laughs> और ये बिल्कुल हम ऐसा लग रहा था मुझे कि हम किसी छायावादी कवि की कविता को पढ़ रहे हैं। बहुत बहुत बधाई। और अब इस क्रम में एक और नाम मेरे सामने है, ओजस शांडिल्य, गेस्ट फैकल्टी संगणक विभाग। आप आवें और अपना गीत प्रस्तुत करें। यहाँ भी कविता के कीटाणु बहुत हैं, सावधान आपको सूचित कर रहा हूं।
परम आदरणीय कुलपति महोदय, कुलसचिव महोदय एवं आप सभी प्रबुद्ध जनों को मेरा प्रणाम, आशीर्वाद चाहता हूं आपका। कविता का शीर्षक है स्वाभिमान। मृत्यु से ठने तो ठने, मृत्यु से ठने तो ठने इस बात पर, तिलक चढ़े और रक्त का तो मात्र वीरों के ललाट पर। शौर्य साहस पराक्रम, शौर्य साहस पराक्रम की गाथा लेकर चलता है काल भी अपने भाल पर। शौर्य साहस पराक्रम की गाथा लेकर चलता है काल भी अपने भाल पर।
प्रेम पर अतिशय प्रेम लुटा दें, प्रेम पर अतिशय प्रेम लुटा दें, दिए संस्कार ऐसे भारत माता ने। प्रेम पर अतिशय प्रेम लुटा दें, दिए ऐसे संस्कार भारत माता ने, जो लिए प्रेम की लालसा आए उसे अमृत पान करा दें। सुन ऐ बलिहारी बुद्धि के, सुन ऐ बलिहारी बुद्धि के, है स्वाभिमान ऊंचा हिमालय सा। सुन ऐ बलिहारी बुद्धि के, है स्वाभिमान ऊंचा हिमालय सा। यदि दी चुनौती, यदि दी चुनौती मातृभूमि के रक्षण की, तो प्रकृति इसकी है कुछ ऐसी जो शांत रहे तो रक्त और उबल पड़े तो हलाहल। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
ऊंचे हिमालय के स्वाभिमान और मातृभूमि के रक्षण की चुनौती को आ, हमारे ओजस ने, नाम जिसका ओजस है वो तो ओजस्वित रहेगा ही। बहुत बहुत बधाई हो। वैसे अच्छा है कि यहाँ वीर रस का कोई ओजस तो जरूर दिखाई दिया, वीर रस का कोई महान प्रतापी कवि नहीं था, नहीं तो वीर रस का कवि कोई हो ना तो फिर भारतीय सेना को कुछ नहीं करना है, वो अपनी कविता से एक दिन में कश्मीर और पाकिस्तान की सारी समस्या का निदान वो कर देगा। आइए थोड़ा हम लोग माहौल बदलें और गीत सचमुच हमें अपनी संवेदना और भावों से जोड़ता है। मैं गीत के वातावरण को बार-बार जोड़ना चाहता हूँ, बार-बार उस वातावरण को लाना चाहता हूँ और एक बहुत ही मधुर गीतकार हमारे बीच में हैं जिनको हम लोग जितना सुने उतना इच्छा करेगी हमारी। मैं पुनः आमंत्रित करता हूँ मनोज मधुर को अपने सुंदर गीतों के साथ हमें और हमें सुनाएं।
मैं दोबारा इस ध्वनि विस्तार के अंत पे बगैर भूमिका के एक दो मुक्तक और छंद देने के बाद एक गीत पढ़ूंगा। हम कवियों की एक प्रतिबद्धता होनी चाहिए, हमें समाज को कुछ देना होता है। वहां से चार पंक्तियां उठा के पढ़ता हूं। सार्थक कथ्य नहीं वह जो कोई सीख न दे, सार्थक कथ्य नहीं वह जो कोई सीख न दे, धर्म ईमान से अर्जित न हो तो भीख न दे, खुशी गर दे नहीं सकते तो कोई बात नहीं, खुशी गर दे नहीं सकते तो कोई बात नहीं, खिलखिलाते हुए होठों पे मगर चीख न दे। और चार पंक्तियां उन युवाओं को सौंपता हूं। काश हर खास आम हो जाता, काश हर खास आम हो जाता, मुफलिसों का भी काम हो जाता। होती माँ बाप की जहाँ सेवा, घर वही चारों धाम हो जाता। तो भावना विचारों की कसौटी पे कसी हुई है, अस्मिता अखंडता की यूं ही ना लुटाइए। भावना विचारों की कसौटी पे कसी हुई है, अस्मिता अखंडता की यूं ही ना लुटाइए। राह में भटकते समाज की दिशा दशा को भेदभाव त्याग सन्मार्ग पे ले आइए। साक्षी है साहित्य से समाज सदा सुधरा है, कवि है तो कविता का धर्म भी निभाइए। साक्षी है साहित्य से समाज सदा सुधरा है, कवि है तो कविता का धर्म भी निभाइए। संस्कृति हमारे संस्कार में समाहित हो, संक्रमित न होवे हिंदुस्तान को बचाइए। इस मनोयोग के साथ गीत का आदेश हुआ है, एक गीत पढ़ूंगा, चार पंक्तियां और सुनिएगा कि प्रीति परिधि में पलने वाला, प्रीति परिधि में पलने वाला, ब्रज बरसाना नंदन हूँ। प्रीत परिधि में पलने वाला, ब्रज बरसाना नंदन हूँ। सरल स्वभाव समर्पण सेवा, वंदन हूँ अभिनंदन हूँ, वंदन हूँ अभिनंदन हूँ।
कुंठा और कुरीति कुशासन मधुर गीत से मिटा रहा। कुंठा और कुरीति कुशासन मधुर गीत से मिटा रहा। लाख नाग लिपटा दो मुझ पर, आदरणीय, लाख नाग लिपटा दो मुझ पर, मैं मलयागिरी चंदन हूँ, मैं मलयागिरी चंदन हूँ, मैं मलयागिरी चंदन हूँ। और एक श्रृंगार का गीत आप लोगों के समक्ष रखता हूँ। प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे, मैं बनूं तेरा तू मेरा, मैं बनूं तेरा तू मेरा, अंग में अंग दे। प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे। बंद सुनिएगा। प्रकृति रंगे सतरंगी धरा की चूनर दानी, प्रकृति रंगे सतरंगी धरा की चूनर दानी, विविध रंग में सज कर आए तितली रानी। कलियों सातन भौरे सामन, कलियों सातन भौरे सामन, ऐसी रीत का ढंग दे। प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे। और चंदा संग चकोरी, बादल संग पुरवाई, पलकों में सपनों के दुल्हन की तरुणाई, नई नवेली नटखट नैनो, नई नवेली नटखट नैनो वाली नई उमंग दे। प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे। और इस गीत का सबसे अच्छा बंद जो मैं हमने लिख सका है वो आपके समक्ष रखता हूँ कि सुर सजते सांसों में सरगम की सहनाई, सुर सजते सांसों में सरगम की सहनाई, अटखेली अंगों की अलबेली अंगड़ाई। सारे गामा पधनी सा, सारे गामा पधनी सा, सातों सुर का संग दे, प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे। मैं बनूं तेरा तू मेरा, मैं बनूं तेरा तू मेरा, अंग में अंग दे, प्रीत के रंग। और अंतिम बंद। मीरा के मनमोहन राधे कृष्ण कन्हाई, मीरा के मनमोहन राधे कृष्ण कन्हाई, सूर बिहारी के सौ यशुदा के अंगनाई। मधुर गीत के किलकारी में, मधुर गीत के किलकारी में, उछल जलधि तरंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग में रंग दे, प्रीत के रंग।
इस संस्थान के सभी वरिष्ठ लोगों का ढेर सारा आशीर्वाद मनोज मधुर को। ये कविता की शक्ति है, ये गीत की ताकत है, और गीत की इसी ताकत को देख करके किसी कवि ने कहा था, पत्थर होते हुए दौर में गीत न गाता तो मैं भी धीरे धीरे पत्थर हो जाता। पत्थर होने से बचाती है हमें कविता ये। और इस आज की इस कवि गोष्ठी की एक बड़ी उपलब्धि, चकिया से मनोज मधुर और मिर्जापुर अहरौला से विभा, ये बड़ी उपलब्धि है। शायद पहली बार इस मंच से आए हैं और हम ढेर सारा आशीर्वाद आप दोनों लोगों के लिए इस संस्थान का। आइए थोड़ा सा, मुझे लगता है कि जो लोग बचे हुए हैं वो सचमुच ही कविता के सच्चे पारखी लोग हैं। अब अगर कुछ मजबूरी बस लोग बैठे हों तो उनको हटा दिया जाए, बाकी लोग कविता के सच्चे पारखी लोग इसमें बैठे हुए हैं। जो लोग यहाँ से चले गए हैं ईश्वर उन्हें शांति प्रदान करे, लेकिन जो लोग हैं वो यहाँ पर मुकम्मल कविता के प्रेमी लोग बैठे हुए हैं, मैं ऐसा मानता हूँ। हम लोगों ने प्रकाश उदय जी को सुना था, बहुत ही सुंदर गीतों और खास करके हमारी लोक भाषा के माधुर्य को सुना था। उसी क्रम में मैं श्री हम सबके जेपी सिंह जी आजमगढ़ से चल के यहाँ आए हैं और बड़ा हाँफते हाँफते आए और उस उन्होंने राष्ट्र वंदना किया तो थोड़ी और ताकत लगी। इसलिए मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि थोड़ा भोजपुरी के रस से हम लोगों को रसिक्त करें और इसके बाद हम अनिल चौबे जी को और फिर अपने मुख्य अतिथि दूसरे चौबे जी को और उसी के साथ हम आज की कवि गोष्ठी समाप्त करेंगे। आदरणीय श्री जेपी सिंह जी।
कुछ पंक्तियां भोजपुरी में हो सकता है कि आप लोगों को प्रिय लगे, सुनिएगा। वो त्रुटि भी हो सकती है, ये हम कह नहीं सकते, हम कवि तो है नहीं, लेकिन ठीक है, बहुत बढ़िया है। आप ये ढेर सारा आशीर्वाद मिल रहा है आप लोगों से। सुने। हम्म, अरे कौने सजनवा की बटलू गुजरिया, कौन सजनवा की बटलू गुजरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया। बारी उमर खन के तोहरा कगनवा, लेहलू कपरवा पे धरती गगनवा, भरल जमनिया में चललू डगरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया। अमवा के डरिया पे बोलल जब कोयलिया, बगिया में बाजल तोहरी छम छम पयलिया, पंडित और ज्ञानी, पंडित और ज्ञानी के छलकल नजरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया। संगले सहेली सब करली ठिठोलिया, हंसी हंसी छूटी पवलू सझवा की बेलिया, खाली करबू बाबुल की, खाली करबू बाबुल की कबले बखरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया। सुनलू पपीहरा सुनौलू पीऊ बोलिया, शांत भैल अजहू न तोहरी कलोलिया। चल जैबू एक दिन, चल जैबू एक दिन ई छोड़ के नगरिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग कुजनिया, गजब कैलू हो ओढ़ी धानी रंग चुनरिया। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और अपने एक बीच में अंतराल, अपने इस संस्थान के बड़े आकर्षक व्यक्तित्व के धनी सुमनस, जो जिनको देखने से खुद वो कविता के रूप में ही लगते हैं, डॉक्टर आर के मिश्रा जी, वो हमारे बीच में हैं, सम्मुख दिखाई दे रहे हैं। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि आप आवें और अपनी कुछ पंक्तियों से हम सब लोगों से परिचित करावें। डॉक्टर आर के मिश्रा जी।
आदरणीय मंच तथा सम्मानित श्रोताओं, सभी को प्रणाम। एक छोटी सी कविता है जिसका शीर्षक है अंधेरे का होना। मेरी कविताएं वस्तुतः ये मेरा अंतर संवाद है और ये एक विचार ये मन में रहा कि जो कविता मैंने आपको सुना दी वो आपकी हो न हो अब मेरी नहीं रही। इस भाव से कविताएं बहुत कम सुनाई गई। अंधेरे का होना, तुम्हारी महत्वाकांक्षा जब तुमसे बड़ी हो गई तुम उदास हो गए। तुम्हारी ईर्ष्या जब तन कर खड़ी हो गई तुम संकालु हो गए। और तुम्हारा क्रोध जब छा जाता है तुम्हारे चारों ओर काले घने अंधेरे की तरह, तब तुम्हारा होना हो जाता है अंधेरे का होना। तब तुम्हारा होना हो जाता है अंधेरे का होना। और एक और छोटा सा विचार, ये मूलतः ये केदारनाथ की त्रासदी के बाद की जो परिस्थितियां बनी या आज भी जो पहाड़ों में स्थितियां बन रही हैं उसको लेकर के लिखी गई एक कविता है। और हम सभी लोग जानते हैं कि जितना बाजार का विकास है तो बाजार के विकास में जो मूल तत्व है या मूल विचार है वो लालच का है। लालच के ही कारण ये पूरा बाजार इस तरह से सामने आ रहा है। तो ये पहाड़ों में पहाड़, लालच के पहाड़ नाम की एक कविता है। पहाड़ों में लालच के पहाड़, आमने सामने पहाड़ों में दो पहाड़।
मानवीय अभीप्सा की किंचित सी शक्ति पा फूलते फैलते चिढ़ाते से बढ़ते लालच के ये पहाड़, पहाड़ों में लालच के पहाड़। देवभूमि में सक्रिय देवों के देवत्व को, ऋषियों के तप को, भक्तों की भक्ति और साधकों की साधना को, आदिकाल से प्रवाहित आस्था की ऊर्जा को नितांत जड़ और स्वार्थ पूर्ति हेतु मान नित नए कुचक्र रच ठगते छलते लोलुप जन के समष्टि मन की वासना के ये पहाड़, पहाड़ों में लालच के पहाड़। जंगलों को नोच लूट खनिजों को खोद कर, पहाड़ों को छेद भेद नदियों को मोड़ कर, प्रकृति से सब नाते तोड़, पिछड़ों को पीछे छोड़, लोभियों के लालच के बनते बढ़ते पहाड़, पहाड़ों में लालच के पहाड़। कोयल की कूक और मैना के स्वर को, पवन और पानी के उन्मुक्त गान को, वृक्षों की सरगम और घाटी के निनाद को, प्रकृति से समरस मनुज संतानों को मूर्ख वाहियात मान, पतन पराकाष्ठा की अट्टाहास के पहाड़, पहाड़ों में लालच के पहाड़। धर्म, संस्कृति, ऊर्जा, ओजस और जीवन रस के कारक धारक धारक प्रच्छन्न परमेश्वर हिमालय देवभूमि को केवल भोग्य भूमि मान अपने ही जीवन से खेलते, रक्त बीज से बढ़ते, तृष्णा के मानस पुत्र लालच के ये पहाड़, पहाड़ों में लालच के पहाड़। अंत, अंतिम बंद इसका है। धन को ही साधन और धन को ही साध्य मान, धन में ही शक्ति जान, देह को अमर मान, परवशता पशुता को ही जीवन का उत्स मान, लोभियों के लालच के उगते बढ़ते पहाड़, पहाड़ों में लालच के पहाड़। धन्यवाद।
बहुत बहुत बधाई आर के मिश्रा जी को, बहुत ही सुंदर और एक केदारनाथ त्रासदी को लेकर। देखिए, कभी ऊपर वाला कोई अलग आग माटी पानी से किसी कवि को नहीं बना के भेजता है, लेकिन उसके पास वह हृदय देता है और संभवतः उसके पास वो दृष्टि देता है, वह विजन देता है, जिससे कि वह दूसरे के दुख और पीड़ा को अनुभूत कर देता है और शायद उसके कानों में यह फूंक करके भी भेजता होगा, दुख सबको तोड़ता है, तुम दुख को तोड़ दो, केवल अपनी आंखें औरों के सपनों से जोड़ दो। शायद यह विजन देता है एक रचनाकार को। ऐसे रचनाकारों का नमन। और अब हम करीब करीब समापन की स्थिति में हैं। मंच पर आज हमारे इस कवि गोष्ठी के मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व अपर आयुक्त varanasi मंडल और जाने माने गीतकार, नव गीतकार और आज के जो जीवन की विसंगतियां हैं, आज के जीवन की जो दरार पैदा हो रही है, दरवाजे पर खड़ा नीम का पौधा तब कांपता है जब कोई बेटा बूढ़े बाप को पानी नहीं देता है। यह जो जीवन का संतरास है उनके नवगीतों में बहुत तेजी से उभरा हुआ है। मैं आदरणीय श्री ओम धीरज जी को आमंत्रित करता हूं कि वो आप आवें और अपनी कविताओं के माध्यम से इसे समापन स्वरूप दें आज की संगोष्ठी को।
परम आदरणीय माननीय कुलपति महोदय, कुल सचिव डॉक्टर आर के उपाध्याय जी, पूर्व कुल सचिव प्रोफेसर देवराज सिंह जी, मंच पर आसीन हमारे युवा साथी, हास्य और व्यंग के एक प्राइमिनेंट फिगर अनुज डॉक्टर अनिल चौबे जी, संचालक भाई डॉक्टर राम सुधार सिंह जी, जिनके बारे में हिमांशु जी कह रहे थे कि यहाँ कर संचालन कर रहे हैं, शायद उन गोष्ठियों को आप भूल जा रहे हैं जिनके लिए कहा जाता है कि यदि राम डॉक्टर राम सुधार सिंह जी किसी भी गोष्ठी में हों तो सफलता का मानक बनता है। ऐसे हमारे डॉक्टर राम सुधार सिंह जी, सम्मुख उपस्थित हमारे तमाम साथी प्रोफेसर बाबूराम त्रिपाठी जी, हमारे बड़े भाई, मैं नहीं कह सकता, अनुज ही हैं, प्रोफेसर रामजी सिंह जी, धर्मदत्त चतुर्वेदी जी, आर के मिश्रा जी, और जिनके लिए ये कार्यक्रम हुआ है हमारे प्यारे बच्चों, यहाँ के छात्र छात्राओं और तमाम इस परिसर के पुनीत व्यक्तित्व, और जिनके लिए हमें गौरव आज हुआ है, ऐसे ये दोनों विभूतियाँ मधुर और विभा, और एक छोर से शुरू करके दूसरे छोर तक पहुंचूं तो चकाचौंध ज्ञानपुरी जी, पूर्णिमा जी। आइए बात करें। सबसे पहले मैं एक विश्वास पैदा करने की कोशिश करता हूं। मैं मानता हूं कि यदि आपके भीतर अपना विश्वास नहीं है तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। तो आइए एक मुक्तक से शुरू करता हूं कि टूटता विश्वास लेकर क्या करेंगे, कांपता एहसास लेकर क्या करेंगे। टूटता विश्वास लेकर क्या करेंगे, कांपता एहसास लेकर क्या करेंगे, ढक सके ना एक टुकड़ा लाज भी, यह बड़ा आकाश लेकर क्या करेंगे। और ये नई पीढ़ी के लिए कि अपने में सदा आपका विश्वास चाहिए, अपने में सदा आपका विश्वास चाहिए, एक खुशनुमा यकीन आसपास चाहिए। फूलों में नहीं सिर्फ होती हैं खुशबुएं, गौर करिएगा सर कि फूलों में नहीं सिर्फ होती हैं खुशबुएं, माटी की महक का भी एहसास चाहिए। फूलों में नहीं सिर्फ होती हैं खुशबुएं, माटी की महक का भी एहसास एहसास चाहिए। और एक मुक्तक और देखें आसपास से एक कविता उठा रहा हूं कि पौध बरगद का दीवार तोड़ देता है, कण बारूद का मीनार तोड़ देता है। अगली लाइन देखिएगा कि बीज संदेह का, बीज संदेह का उगता है हवा में, लेकिन सात जन्मों का एतबार तोड़ देता है। बीज संदेह का उगता है हवा में, कहीं नहीं होता है, केवल हवा में होता है। बीज संदेह का उगता है हवा में, लेकिन सात जन्मों का एतबार तोड़ देता है। हमारे हिंदू पद्धति में शादी को सात जन्मों का संबंध माना जाता है। और आगे देख लें कि पूरब के लोग हम लोग हैं, तो एक मुक्तक हमने पूरब पर किया है कि हम ममता के पेड़ धूप में रोज लगाते हैं, हम ममता के पेड़ धूप में रोज लगाते हैं, खुली हथेली पर पक्षी को अन्न चुगाते हैं, हमसे मत लो होड़ कि यह पश्चिम के लोगों, ये पश्चिम यूरोपीय सभ्यता, कि हमसे मत लो होड़ कि यह पश्चिम के लोगों, हम पूरब के लोग हम ही तो सूर्य उगाते हैं। हमसे मत लो होड़ कि यह पश्चिम के लोगों, हम पूरब के लोग हम ही तो सूर्य उगाते हैं। और जिस लाइन से इन्होंने शुरू किया उसको देख लें कि हर कोई देश को जवानी नहीं देता, हर कोई देश को जवानी नहीं देता, हर जवां दिल एक कहानी नहीं देता, कांपता है नीम का एक पौध द्वार पर, कांपता है नीम का एक पौध द्वार पर, बेटा भी जब बाप को पानी नहीं देता। आज की विडंबना है, विसंगति है। और एक मुक्तक और देख लें कि वक्त को थाम ले ऐसी कोई घड़ी नहीं होती, वक्त को थाम ले ऐसी कोई घड़ी नहीं होती, जीत के लिए भी जादुई छड़ी नहीं होती। नाप कर देख लो दुनिया की कोई भी चादर, नाप कर देख लो दुनिया की कोई भी चादर, मां के आंचल से कभी बड़ी नहीं होती। नाप कर देख लो दुनिया की कोई भी चादर, मां के आंचल से कभी बड़ी नहीं होती। और इसी जमीन पर एक और बात विसंगत देखिएगा, संबंधों की विडंबना, कि झूठ भी कैसे हुआ स्वीकार, दिल से सोचिए। झूठ भी कैसे हुआ स्वीकार, दिल से सोचिए। सत्य भी कैसे हुआ इनकार, दिल से सोचिए। पीठ पर भाई बिठाकर खेलते जिस आंगने, बचपन का दिन याद करेंगे डॉक्टर साहब, खास करके मैं देवराज सिंह साहब को कह रहा हूं कि पीठ पर भाई बिठाकर खेलते जिस आंगने, उठ गई कैसे वहां दीवार। दिल से सोचिए, पीठ पर भाई बिठाकर खेलते जिस आंगने, उठ गई कैसे वहां दीवार, दिल से सोचिए। और एक मुक्तक और देख लें, चूंकि बुद्ध की जमीन पे हूं। केवल धर्मशास्त्र पढ़ने से ज्ञान नहीं मिलता, केवल धर्मशास्त्र पढ़ने से ज्ञान नहीं मिलता, आंख मूंद लेने से केवल ध्यान नहीं मिलता। पीपल तो हैं बहुत पुराने और अनेक बड़े, पीपल तो हैं बहुत पुराने और अनेक बड़े, बोधि वृक्ष सा लेकिन सबको मान नहीं मिलता। पीपल तो हैं बहुत पुराने और अनेक बड़े, बोधि वृक्ष सा लेकिन सबको मान नहीं मिलता। और एक मुक्तक मैं ये भेंट कर रहा हूँ हिमांशु उपाध्याय को कि इनके एक गीत के टुकड़े से ये पैदा हुआ है, दो शब्दों से, कि झील कंकड़ी आंखों में, कुछ इस तरह का ये प्रयोग किए है। तो मुझे, मुझे भी एक मुक्तक याद आ गया इसी पर। और आज की पीढ़ी को देखिएगा, बाप बेटे की बात मैंने कहा था, उसी को फिर दोहरा रहा हूं कि देख रहा हूं एक बड़ा संसार तुम्हारी आंखों में। आज की नई पीढ़ी में हम लोग देखते हैं कि देख रहा हूं एक बड़ा संसार तुम्हारी आंखों में, लाभ हानि से जुड़ा हुआ व्यापार तुम्हारी आंखों में। एमबीए इंजीनियर क्या क्या होके कहाँ जाना चाह रहा है कि देख रहा हूं एक बड़ा संसार तुम्हारी आंखों में, लाभ हानि से जुड़ा हुआ व्यापार तुम्हारी आंखों में, नन्ही बाहें पिता निगाहें। बचपन जाइएगा कि नन्ही बाहें पिता निगाहें, उमड़ घुमड़ जो छलका था, नन्ही बाहें पिता निगाहें, उमड़ घुमड़ जो छलका था, ढूंढ रहा हूं कतरा भर वह प्यार तुम्हारी आंखों में। नन्ही बाहें पिता निगाहें, बचपन में जो छलका था, ढूंढ रहा हूं कतरा भर वह प्यार तुम्हारी आंखों में। और एक दिन मैं मूल गंधकुटी बिहार में उस उधर पार्क में घूम रहा था, तो एक जगह बुद्ध जी की लाइन थी कि बुद्धिमान या ज्ञानी व्यक्ति का निंदा और स्तुति में कोई असर उसी तरह नहीं पड़ता जैसे आंधी से पहाड़ पर कोई असर नहीं पड़ता। उसको मैंने मुक्तक में बांधने की कोशिश की है। जैसे अभी मित्र लोग कह रहे थे कविता कहीं से भी पैदा होती है, तो मुझे उस पार्क से मिला कि <clears throat> उसको थोड़ा अपने ढंग से किया है कि नदी ताल से उछल समंदर मिला नहीं करता, नदी ताल से उछल समंदर मिला नहीं करता, लाख चांदनी चाहे पंकज कमल, कि लाख चांदनी चाहे पंकज खिला नहीं करता, निंदा स्तुति में ज्ञानी भी हर पल अडिग रहे, निंदा स्तुति में ज्ञानी भी हर पल अडिग रहे, वर्षा आंधी में पहाड़ ज्यों हिला नहीं करता। उस श्लोक को जो वो लाइन थी पवित्र, उसको मैंने इसमें बांधा। और एक मुक्तक से और समाप्त करूं, एक दो मुक्तक से, एक छोटा सा गीत पढ़ूंगा जो उस दिन नहीं पढ़ पाया था जन्माष्टमी के उस, उसमें, कि बच्चों के लिए बहुत बात होती है, थोड़ा उसी पे चलें कि उड़ो आकाश, विकास की बात कर रहा हूँ, उड़ो आकाश पर लेकिन जमीन पे पाँव रहने दो, लगाओ बाग ताड़ों का मगर कुछ छाँव रहने दो, बनाओ पार्क सिटी माल गगन को चूम लें लेकिन हंसे कुछ फूल से बच्चे हमारे गांव रहने दो। आज सबसे बड़ी विडंबना है कि गांव को लीलता जा रहा है ये शहर महानगर। तो बच्चे, और इसी के बच्चों पे आ जाइए कि कोरे स्लेट पर लिखावट चाक से होने दो। विडंबना ये है कि हम जो नहीं हो पाए वो चाहते हैं कि मेरा बेटा हो जाए, ये विडंबना है। तो इसके लिए कि कोरे स्लेट पर लिखावट चाक से होने दो, कभी चिड़ियों कभी पतंगों में इन्हें खोने दो, इन मासूम आंखों में अपने ख्वाब मत पालो, इन मासूम आंखों में अपने ख्वाब मत पालो, ये बच्चे हैं इन्हें बच्चों की तरह रोने दो। और इसी तरह से कि संभाले से भी ये संभलता नहीं है, उन्हीं बच्चों के लिए है कि संभाले से भी ये संभलता नहीं है, न जाने क्यों मंजर बदलता नहीं है, संभाले से भी ये संभलता नहीं है, न जाने क्यों मंजर बदलता नहीं है, दबा है किताबों से इतना कि अब तो, दबा है किताबों से इतना कि अब तो खिलौनों पे बचपन मचलता नहीं है। आज जो आज का सम्मेलन का रूप हमने देखा, बच्चों की तरफ से थोड़ा कम, चाहे जिस वजह से कविताएं आई हैं, लेकिन जिस तरह से आप लोगों ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी हैं और इतनी देर तक दो बजे का कार्यक्रम इस समय पाँच बज रहे हैं और आप तल्लीनता सुन सुन रहे हैं। और जो मुझे खुशी हुई, माननीय कुलपति जी का पता लगा कि सुबह से ही पूछ रहे हैं कि कब कब सम्मेलन हो रहा है, टाइम से हो रहा है कि नहीं। निश्चित है कि जिस संस्थान का प्रमुख काव्य के प्रति इतनी रति रखता हो, इतना प्रेम रखता हो, इतना भाव रखता हो, निश्चित है कि वह संस्थान अपनी ऊंचाई को जिस तरह चाहेंगे उधर ले जाएंगे, क्योंकि संवेदनशीलता ही मनुष्य को मनुष्य बनाती है। अन्य जीवों से जब हम अलग होते हैं, अभी अनिल जी ने शायद कहा कि मनुष्य हंसता है और जानवर नहीं हंसते, लेकिन थोड़ी सी उसमें बात और जोड़ें काव्य की दृष्टि से, तो जिसमें संवेदना होगा वही एक बेहतर मनुष्य होगा। तो संवेदना के को बचाने के लिए एक मुक्तक से ही आपसे उम्मीद करूं कि चराग उम्मीद का हर वक्त जलाए रखिए, चराग उम्मीद का हर वक्त जलाए रखिए, रुख हवाओं से भी हर वक्त मिलाए रखिए। सिल जाती, पीछे जाइएगा, थोड़ा पुराने लोग होंगे तो हम लोगों के समय में माचिस और ये लाइटर नहीं होते थे, लाइटर तो था ही नहीं, माचिस भी कम मिलती थी, और खास करके बरसात के दिनों में। तो उसको उस दिनों, उन दिनों को याद करिएगा किस तरह आग बचाए थे रामजी सिंह अपने गांव में, देखे होंगे कि चराग उम्मीद का हर वक्त जलाए रखिए, रुख हवाओं से भी हर वक्त मिलाए रखिए, सिल जाती हैं बरसात में माचिस की तीलियां, सिल जाती हैं बरसात में माचिस की तीलियां, चूल्हे में भी कुछ आग बचाए रखिए। ये चूल्हे की आग आपकी संवेदना की आग है, इंसानियत की आग है, मनुष्यता की आग है और भाईचारा की आग है। और जब तक ये आग ज-, आपके दिल में, सीने में जलती रहेगी, निश्चित है आप एक बेहतर समाज के निर्माण में लगे रहेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपना अर्ध विराम लेता हूँ। एक गीत, चूंकि गीतकार गीतकार कर रहे हैं तो वी-, नवगीत के रूप में एक देख लें कि दोनों अनुजों ने, विभा ने भी और इस न-, मधुर ने भी बहुत प्यारा गीत पढ़ा, रूमानी गीत था। और कृष्ण और राधा तो बहुत बड़े, उनके पीछे तो न जाने कितना जो है भक्ति काल से लेकर रीत काल में सब सारी चीज़ें भरी पड़ी, पड़ी हुई हैं। हमने कैसे देखा है आज की विसंगति को, हमारा कितना समाज बदल गया है कि कभी नया ना भूल कन्हाई अब गोकुल के गांव में, कभी नया ना भूल कन्हाई अब गोकुल के गांव में, धूप निगोड़ी पौड़ी बरबस, लेटी हुई है कि धूप निगोड़ी पौड़ी बरबस अब कदम्ब की छाँव में। ये विसंगत क्या धूप है, क्या क्या है देखिएगा कि आज समय की करतूतों से नीला जल भी काला है। जमुना को देखिए, गंगा को देखिए कि आज समय की करतूतों से नीला जल भी काला है, रवि पुत्री है सिसक रही अब बढ़ती तन की ज्वाला है। प्रदूषण कि नाग भाग कर काली दह से, डॉक्टर साहब, कि नाग भाग कर काली दह से घूमे गांव गिराव में, कभी नया ना भूल कन्हाई अब गोकुल के गांव में। कहा जाता है कि अब गांव रहने लायक नहीं रह गया है, भावनाएं वहीं जा रही हैं। अगला देखिए कि हैंड पंप पर सिमट गया है, मैं गीत नवगीत में कभी ताली नहीं मांगता हूं और न ताली चाहिए, क्योंकि गीत जो है आत्मा से सुनने की चीज़ है, और जब आप पूरा गीत सुन लेते हैं, सुना लेते हैं, तब शायद तालियां बजती हैं। तो देखिएगा कि हैंड पंप पर सिमट गया है आज गोपियों का पनघट, और नदी का तट लगता है सूनी मांग बना मरघट। हैंड पंप पर सिमट गया है आज गोपियों का पनघट, और नदी का तट लगता है सूनी मांग बना मरघट। तो नदी नाव को खींच रही है, नाव नदी को खींच रही है उल्टे आज बहाव में, कभी न आना भूल कन्हाई अब गोकुल के गांव में। क्यों नहीं आना? कि दूध शहर को किया पलायन, गांव से दूध निकल जा रहा है। कि मैंने घटना बता दूं कि मैं एसडीएम था, एक जगह जांच में हम लोग पहुंचे तीन बजे और यादवों का गांव था। तो वहां से खुशी खुशी प्रधान ने कहा कि सर रुकिए चाय बनवाता हूँ। आधा घंटा लगा, चालीस मिनट हुआ। तो हमने कहा भैया अब छोड़ दो, जाने दो। कहें सर, हमने कहा हुआ क्या? कहें साहब सब दूध बाजार चला गया है, <laughs> दूध नहीं आया, शाम को दूध लगे। कहने का मतलब उसी भाव को लीजिएगा कि दूध शहर को किया पलायन, यहाँ छाछ के लाले हैं मट्ठा। कि दूध शहर को किया पलायन, यहाँ छाछ के लाले हैं, और आंजन को भी घी ना मिलता, ऐसे अब के ग्वाले हैं। तो गोप सखा सब झूम रहे हैं। आप गौर करिएगा प्रकाश उदय जी के गोप सखा जब झूम, यानी जब बल्टा लेके दूध दुहन लेके चलते हैं गांव के दुधारे, शाम को कैसे वापस आते हैं कि उनकी साइकिल कभी ऐसे जाती है कभी ऐसे जाती है। वही बिंब हमने पकड़ा है कि गोप सखा सब झूम रहे हैं महुए के रस साव में, कभी न आना भूल कन्हाई अब गोकुल के गांव में। और अंतिम बंद है इस गीत का, क्या क्या हुआ कि आज नहीं मन सुखा मिलता। ये कृष्ण के बाल साथ सखा लोग हैं कि आज नहीं मन सुखा मिलता और नहीं श्री दामा है, कोई बनी रुक्मणी दिन में। डॉक्टर साहब ये आपके लिए लाइन है कि कोई बनी रुक्मणी दिन में, रात कोई सत्यभामा है।
कि आज नहीं मन सुखा, विडंबना जो आज चरित्र का भी की गिरावट है, कि आज नहीं मन सुखा मिलता और नहीं श्री दामा है, कोई बने रुक्मणी दिन में रात कोई सतभामा है, तो रूठ के राधा जा सोई है। गौर करिएगा इस पंक्ति को कि रूठ के राधा जा सोई है अब उद्धव की बाह में, कभी न आना भूल कन्हाई अब गोकुल के गांव में, धूप निगोड़ी पौड़ी बरबस अब कदम्ब की छाँव में। अंत में आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद प्रणाम करते हुए संचालक महोदय को माइक देता हूं और इतने बड़े अच्छे माहौल के लिए मैं माननीय कुलपति जी को पुनः पुनः प्रणाम करता हूं इस अच्छे वातावरण के लिए। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, और खूब मन से लोगों ने सुना और मन से आपने सुनाया, बहुत बहुत धन्यवाद है। एक बदला हुआ समय, एक बदलाव, एक उल्टी धारा आज जो बह रही है, शायद जीवन की विडंबना और विसंगति यही है, यह बदलाव कवियों की, गीतों की, गीतकारों के गीतों में ये बार बार आ रहा है। नई पीढ़ी और पुरानी के पीढ़ी के बीच का वो, जब आप इस गीत को पढ़ रहे थे तो मुझे एक पंक्ति याद आ रही थी कि एक माँ का कथन है, मेरा बेटा जब बहुत छोटा था केवल तुतलाता था, मैं उसकी सारी बात समझ जाती थी। आज मेरा बेटा बड़ा हो गया है, बहुत बोलने लगा है, मैं उसकी कोई बात नहीं समझ पा रही हूँ। यह जो जीवन की विसंगति है।
इनसे पढ़वा ले, आप आदेश
और दूध पर बल्टा लेकर जाने की बात जो हम धीरज जी कर रहे थे, तो मुझे उस समय कैलाश गौतम याद आ गए और कृष्ण की बात ही याद थी, आप सब लोग जानते ही होंगे। कैलाश गौतम का एक दोहा है कि कैसे बल्टा गांव से शहर जा रहा है और कौन ले जा रहे हैं, ले जाने वाले कृष्ण हैं। भोर हुई बल्टा भरे गए शहर की ओर, भोर हुई बल्टा भरे गए शहर की ओर, शाम हुई दारू पिए लौटे नंद किशोर। तो ये कविता का माहौल और ये बहुत बहुत आनंद सब लोगों ने लिया।
देखिए, आपको कविता पढ़नी है या आदेश हुआ है मन से?
अच्छा अच्छा, नहीं नहीं वो नहीं नहीं, अब मैं संचालक के कुछ दायित्व को सर रहने दीजिए, उसकी अपनी मजबूरी होती है।
एक तो एक कहा नहीं।
वो चार घंटे से अगर कोई, ये कविता ही है, कविता मन के भाव हैं, मैंने बहुत सारी बातों को कहा है, तो वो नहीं, पानी की मुझे जरूरत नहीं है सर, आप लोगों को इतना पिला दूंगा कि मुझे पीने की जरूरत नहीं। <laughs> आ, मैं चाहूँगा कि अब हमने हमें आशीर्वाद लेना है और मैं चाहूँगा कि थोड़ा एक सचक श्रोता के रूप में एक साहित्यिक मन के धनी प्रोफेसर देवराज सिंह जी हमारे बीच में हैं। एक श्रोता के रूप में अगर आप दो शब्द कहें वहीं से बैठ करके या जहां, तो हम सब लोगों को खुशी होगी। एक श्रोता की तरफ से भी एक अपील आनी चाहिए।
एक देवराज सिंह जी अपना संक्षेप में, इसके बाद हम लोग कुलपति जी से आशीर्वाद लेंगे और फिर धन्यवाद प्रकाश कुल सचिव जी के द्वारा।
परमादरणीय कुलपति जी, आदरणीय कुल सचिव जी, मंच पे उपस्थित वरिष्ठ साहित्यकार डॉक्टर ओम धीरज जी, चौबे जी, हमारे सम्मुख बैठे डॉक्टर हिमांशु उपाध्याय जी, चकाचौंध जी, जितने कवि कवयित्री हैं, सबको नमस्कार करते हुए मेरे मित्र, हमारे प्रिय छात्र छात्राएं, बहुत रसपान हम लोगों ने किया और लगातार ऐसा लगा ही नहीं कि ये तीन घंटे से साढ़े तीन घंटे कैसे गुजर गए। जितने भी कवि आए अपनी विधा के थे, अपना उनका एक रंग था उनके कविता में, उनके प्रस्तुति में। हमें लगा ही नहीं कि हम कहीं और बैठे हैं, लगा कि घर में बैठे हैं और सब कुछ चलचित्र सा हमारे सामने चल रहा है। चाहे वो हमारे उदय प्रकाश प्रकाश उदय जी रहे हों, चाहे हिमांशु जी रहे हों, चाहे चकाचौंध जी रहे हों या ये <clears throat> विभा जी। और जितने समसामयिक कविताएं आज सुनने को मिली, इसके पहले शायद हम लोग इतने अधिक उन्हीं कवियों को सुनते सुनते पक से गए थे। <laughs> लेकिन आज आज बड़ा नयापन सा, जिस तरह से अनिल जी ने हास्य व्यंग प्रस्तुत किया, ऐसा लगा कि हम लोग रियलिटी शो देख रहे हैं और है भी उसी तरह का कुछ। और मेरे पास और कुछ शब्द नहीं है कहने के लिए, बस वही पुरानी चीज़, उधार की चीज़, उधार की बातें। <laughs> कहने के लिए तो कहा जा सकता है उधार की बात है, लेकिन जैसे हमारे मिश्र जी ने कहा कि कविता एक बार अगर निकल गई तो वो सबकी हो गई, अपनी नहीं है। तो जिसकी निकली होगी उसकी नहीं है, अब मेरी है। <laughs> आहिस्ता चल जिंदगी अभी, कुछ दर्द मिटाना बाकी है, कुछ फर्ज निभाना बाकी है, कुछ दर्द मिटाना बाकी है। तेरे रफ्तार से चलने से कुछ रूठ गए, कुछ छूट गए। तेरे रफ्तार में चलने से कुछ रूठ गए, कुछ छूट गए, उन छूटे रूठे रिश्तों के आंसू को मिटाना बाकी है। आहिस्ता चल जिंदगी अभी।
जब सांसों को रुक जाना है तो क्या खोना क्या पाना है। जब सांसों को रुक जाना है तो क्या खोना क्या पाना है। इस मन के जिद्दी बच्चे को यह बात बताना बाकी है, आहिस्ता चल जिंदगी अभी, कुछ दर्द मिटाना बाकी है, कुछ फर्ज निभाना बाकी है। इन्हीं शब्दों के साथ, इन्हीं शब्दों के साथ कभी मैंने सुनाया था ये भोजपुरी की एक लाइन, दो लाइन। खेत, अ, अ, उदय प्रकाश उदय जी, खेत केहू और का जोतत बा केहू, सर माफ करिएगा, खेत केहू और का जोतत बा केहू, बोझ केहू और का ढोवत बा केहू, आ ऐसन मोबाइल का रिंगटोन आइल कि बाजत बा केहू का टोवत बा केहू। इन सब धन्यवाद।